ओके, आवाज़ आ रही है सभी को? सबसे पहले कंफर्म कर दें अगर आवाज़ सही आ रही है तो आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आवाज़ कंफर्म कर दें सभी लोग अगर आवाज़ सही आ रही है तो। ओके, आवाज़ आ रही है सभी को? देखो एक दो पॉइंट्स आप लोगों के साथ पहले डिस्कस करता हूँ और फिर लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो है बच्चों के अंदर थोड़ा सा एक इस बात को लेकर, आपके मन में ही नहीं सभी के मन में इस बात को लेकर थोड़ा सा डाउट बना रहता है, सर एग्ज़ाम फॉर्म कब आएंगे, ठीक है, एग्ज़ाम का डेट नहीं पता चल पा रहा है। सभी बच्चे एक बार ये वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। वॉइस क्लियर है, चलो अच्छी बात है, ठीक है, एक बार वीडियो को शेयर कर दें। ओके, तो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं सभी लोग। अ, देखो, अ, सब बच्चों के मन में एक डाउट तो है कि कब आएगा एग्ज़ाम फॉर्म, कब नहीं आएगा, ठीक है, इस बात को लेके डाउट तो है ही। अब देखो इस पे, इसके, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बहुत, अ, बताऊंगा क्या कर सकते हैं हम लोग और किस तरह से हमें आगे अप्रोच रखना चाहिए, ठीक है। और अभी का जो सेशन है हमारा ये बेसिकली, अ, UKPSC को ध्यान में रखते हुए है, ठीक है। हाँ मुझे पता है, I know that exam calendar आ चुका है और उसमें अभी आप लोगों का जो, अ, UKPSC का जो, अ, डिटेल देना था एग्ज़ाम का डेट के बारे में और एग्ज़ाम कब होगा वो अभी नहीं आया है, ठीक है। तो अभी इस बात पे भी बारे में बात करते हैं, एक बारी ग्रुप्स में शेयर कर देते हैं वीडियो को। ओके। <clears throat> देखो इस, इस बात से आप लोगों को भी ज़्यादा, वो नहीं रखना है UKPSC न्यू कैलेंडर के बारे में, ठीक है, बिल्कुल बताएंगे, UKPSC न्यू कैलेंडर के बारे में बताएंगे, चिंता मत करो। मैं आपको फिर से चीज़ें क्लियर कर देता हूँ, आप इतना ज़्यादा उसमें मत रहें।
ओके, चलो देखो, S S C J E, U K P S C J E से पहले हो जाएगा। देखो हमेशा ध्यान रखना, गुड मॉर्निंग भाई, हमेशा ध्यान रखना आप सभी लोग कि अपडेट क्या है वो भी मैं बताता हूँ। आप लोगों के एग्ज़ाम के अंदर ये आ, जो कि आपका पहले एग्ज़ाम हो चुका था UKPSC का, अब वो री एग्ज़ाम होना था। हमें अनुमान था कि एग्ज़ाम हमारा अगस्त में होगा और उसके पहले बिल्कुल ये जिन्हें बोल रहे हैं, ठीक है सर UKPSC JE अपडेट, बिल्कुल वही बता रहा हूँ, ठीक है। आज के टाइम में सब बच्चों के मन में वही है कि सर UKPSC JE की क्या अपडेट है, क्या अपडेट है, ठीक है। सभी बच्चे उसी बात को लेके परेशान हैं, तो मुझे अच्छे से आइडिया है, तो पहले उसी चीज़ को डिस्कस करते हैं लेक्चर उसके बाद, क्योंकि देखो क्या है ना, एग्ज़ाम के अंदर आप सब लोग जानते हैं, ठीक है, आप सब लोग जानते हैं एग्ज़ाम के अंदर प्रिपरेशन करने में तब तक कोई खास मज़ा नहीं रहता जब तक हमें क्लियर टारगेट ना पता हो। अगर मान लिया मुझे पता है मेरा टारगेट्स कब है, तो मुझे अच्छा लगता है एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ एग्ज़ाम के जो डिले होने का कारण है आपके नोटिफिकेशन को एक सिंपल सा कारण है, ठीक है, उसका एक सिंपल सा कारण है और वो ये है कि आपके जो वैकेंसीज हैं, ठीक है, दो उसमें इंपॉर्टेंट थी, नई वैकेंसीज ऐड होनी थी और पुरानी वैकेंसीज को ऐड किया जाना था, तो टोटल ओवरऑल वैकेंसीज आनी थी हमारे पास। उसमें कुछ ना कुछ ऐसा अभी टेक्निकल पॉइंट रुका हुआ है जिसे आयोग अभी क्लियर नहीं कर पाया है, चाहे वो पीएच के को लेकर है, चाहे वो डिपार्टमेंट से आने वाली वैकेंसीज को लेकर है। इसी वजह से आयोग अभी फाइनल नहीं डिसीजन बना पाया है आपके UKPSC JE पर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अभी एग्जाम डिले होने वाला है या एग्जाम काफ़ी आगे निकल जाने वाला है। UKPSC JE के पास आप लोगों को एक ध्यान रखना, जो नोटिफिकेशन आने वाला है मई के पहले सप्ताह तक, पूरी पूरी उम्मीद है आपका नोटिफिकेशन आएगा। लेकिन अगर नहीं भी आया तो आपको एक बारी UKPSC जाकर अपना अपडेट लेना चाहिए, ठीक है। आप अपडेट ले सकते हैं UKPSC जाकर।
ठीक है, UKPSC, UKPSC जेई का अपडेट आप ले सकते हैं जाकर, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर इतनी बात आप लोग ध्यान रखेंगे कि UKPSC जेई के अंदर आप लोग जाकर एक बार अपडेट लें, आ-, आपके नोटिफिकेशन आ जाएगा। अभी इस बात से हमें कोई भी मतलब नहीं है, अभी इस बात से हमें कोई भी ऐसा मतलब नहीं है कि, अ, एग्ज़ाम के अंदर, एग्ज़ाम के अंदर हम लोग, बिल्कुल एग्ज़ाम के अंदर हम लोग कितना एक्टिवली, हम्म, ये बच्चे क्या कह रहे हैं बच्चे, ठीक है, हम्म, ये कह रहे हैं लेक्चर स्टार्ट हो, अरे भाई हो जाएगा लेक्चर स्टार्ट, ठीक है, आपके लिए नहीं है लेकिन ये लेक्चर, ठीक है, ओके। इस बात में अभी आप मत जाए, देखो एई का एग्ज़ाम दिया है तो जेई का आने वाला है, ये बात तय है, आज नहीं तो कल आपका एग्ज़ाम आएगा ही आएगा। सीपीएम पार्ट का लेक्चर कब होगा, बसंत सर आने वाले हैं, सीपीएम पार्ट का लेक्चर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, आपको अनाउंस कर दिया जाएगा, पहले ही आपको अनाउंस बता दिया जाएगा, अनाउंसमेंट पहले ही कर दिया जाएगा, ठीक है। इस साल ही होगा एग्ज़ाम भाई, ये मत मान लेना कि इस साल नहीं होगा एग्ज़ाम, ठीक है, एग्ज़ाम इस साल ही होगा, ठीक है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर बच्चों बात क्या थी, हम लोग कल जो डिस्कस कर रहे थे उससे आगे बढ़ेंगे। STRENGTH OF MATERIAL हम शुरू किए थे, STRENGTH OF MATERIAL मैं आपको ये भी बता दूँ, UKPSC JE के लिए जो हम ऑनलाइन कोर्सेज चला रहे थे उसमें अभी तक हम क्या-क्या ख़त्म कर चुके हैं ताकि हम लोग समझ पाएँ। इरिगेशन हम लोग एंड कर चुके हैं विद ऑब्जेक्टिव्स। इरिगेशन के बाद हमने पढ़ा था स्टार्टिंग में हाइड्रोलॉजी पढ़ा है, लेकिन कुछ बच्चों का रहा होगा, दोबारा डिस्कस करेंगे। फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ चुके हैं, लेकिन ये टॉपिक हम दोबारा रिवाइ-, रिवीजन में लाएँगे, मतलब दोबारा इन्हें स्टार्ट करेंगे, पहले syllabus ख़त्म कर लेते हैं, ठीक है। तो ये पे-, paper 2 में और ओसीएफ ये हम पढ़ चुके हैं अच्छे से, तो मतलब हम paper 2 को कवर कर चुके हैं। अब हमारा टारगेट मेन paper 1 पर है। paper 1 में अभी जो मैं सॉइल, अ, सॉइल डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन अभी जो टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ that is STRENGTH OF MATERIAL। तो ये लेक्चर STRENGTH OF MATERIAL का है, ठीक है। STRENGTH OF MATERIAL में ये लेक्चर बच्चों सेकंड लेक्चर है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ ध्यान रखना, इसके अलावा जो हम paper 1 में और डिस्कस कर चुके हैं मैं वो भी बता देता हूँ आपको। हमने सॉइल मैकेनिक्स डिस्कस किया है, स्टील स्ट्रक्चर डिस्कस किया है, एस्टिमेट, डिस्कस कर चुके हैं जब से UKPSC के जेई का नोटिफिकेशन आया है, एस्टिमेट पढ़ा है अभी हमने, और इसके अलावा हम लोग अब जो प्लानिंग कर रहे हैं Paper 1 में सोम, बिल्डिंग मटेरियल्स, आरसीसी, इस तरह के सब्जेक्ट्स का टारगेट कर रहे हैं, ठीक है। और बहुत जल्दी, syllabus की चिंता नहीं है, syllabus हम खत्म कर देते हैं भाई, syllabus की टेंशन नहीं है, आप सिर्फ पढ़ने पे फोकस करो, ठीक है। आज का लेक्चर ध्यान से देखना, आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करेंगे मैं आपको पहले ही सारी चीज डिटेल बता देता हूँ। अगर आपको, आ, वो टॉपिक रिलेवेंट करता है तो आप ज़रूर पढ़ना उसे, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले आइडिया दे देता हूँ आज के लेक्चर में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अब कई बच्चे ऐसे होंगे जो, आ, सब लोगों को एक तरह से डिमोटिवेट भी करेंगे, वो उन्हें लगेगा कि एग्ज़ाम नहीं है इस वक्त, इस, इस, इस साल में। ऐसा हो नहीं सकता भाई, अगर ऐसा हुआ तो मतलब आयोग बच्चों के साथ बहुत इनजस्टिस करेगा। तो मुझे ऐसा लगता है आयोग ऐसा नहीं करेगा कि एग्ज़ाम इस साल ना कराए, ठीक है, और एग्ज़ाम को अगले साल डिले करे, क्योंकि ये वास्तव में बच्चों की एक जिसे कहते हैं ना पेशेंस की टेस्टिंग, मतलब उनकी सहनशीलता का परीक्षण हो जाएगा। बिल्कुल, सॉयल और स्टी-, स्टील में लास्ट यूनिट बची है, प्लेट गर्डर बचा है, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग बची है, सॉयल में फाउंडेशन इंजीनियरिंग आपको, अ, ठीक है, डॉक्टर मेहंदी रत्ता सर पढ़ाएँगे, ठीक है, फाउंडेशन इंजीनियरिंग, तो वो स्टार्ट होने वाला है। क्लियर? ओके, तो एग्जाम इसी ईयर होगा भाई, निश्चिंत रहो, निश्चिंत रहो। आयोग के तरफ से रिस्पॉन्स का वेट तो करो। अब आपने आयोग का कैलेंडर अगर देखा है पूरा ध्यान से, अगर आपने आयोग का कैलेंडर पूरा ध्यान से देखा हुआ है तो आयोग के कैलेंडर के अंदर ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि JUNIOR ENGINEERING का जो 2021 का एग्जाम था वो भी वहां पर दिया हुआ है, लेकिन बस उसकी डेट मेंशन नहीं की है। और डेट इसलिए मेंशन नहीं की है, अभी कुछ डिसीजन पेंडिंग है, जैसे ही वो डिसीजन फाइनल होंगे तो वो अगला आपका एक तरह से करेक्शन करके डाल देगा। एग्जाम UKPSC का इस साल जेई का तब ना होता जब कैलेंडर में वो लाइन ही ना लिखी होती JUNIOR ENGINEER वाली। आप सोचो तो आयोग ने जब अपना कैलेंडर दिया सिर्फ उसमें UKPSC JUNIOR ENGINEER का नोटिफिकेशन में मेंशन किया है ना, ठीक है, मेंशन किया है ना, तो जब मेंशन किया है तो फिर इसका मतलब क्या है? जब पूरा मेंशन किया है तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ही ये है कि आप लोगों को, आप लोगों को बच्चों यही मतलब हुआ ना उसका कि आप लोगों को एग्जाम इसी साल लिखना है, बस अभी डेट किसी वजह से फाइनल नहीं हो पाई है। तो इस बारे में अपने आप को इतना, ठीक है, उस एंड पर मत ले जाओ कि इतना ज़्यादा नेगेटिव मत रहो कि एग्ज़ाम इस साल होगा ही नहीं और हम क्या करें फिर। तैयारी, तैयारी इसी बार करनी है भाई, एग्ज़ाम इसी साल होगा, एग्ज़ाम कहीं नहीं जा रहा है आपका, ठीक है। आयोग ने अपने कैलेंडर में जारी कर रखा है, सिर्फ डेट फाइनल नहीं की है, ठीक है। चलो, तो आज का टॉपिक है हमारा STRENGTH OF MATERIAL। देखो पढ़ने के लिए बैठते हैं, ठीक है, पढ़ने के लिए बैठते हैं सब लोग।
भाई पूरी सॉइल सर से नहीं पढ़ा सकते क्योंकि सर के पास लिमिटेड टाइम है, ठीक है। और सॉइल मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूं, आप उसे देख लेना, ठीक है। ओके, नहीं नए स्टूडेंट्स के लिए नहीं है UKPSC यही, केवल पुराने स्टूडेंट्स के लिए है, कोई फॉर्म उसका दोबारा से उस तरह से नहीं आएगा। चलो चलो कोई इशू नहीं है, ठीक है। चलो आज के लेक्चर में बच्चों हम लोग बात करने जा रहे हैं स्ट्रेस की। आप लोगों को अगर ध्यान से पढ़ना है तो इस चीज को पढ़ेंगे। स्ट्रेस आप सभी लोगों को पता होना चाहिए स्ट्रेस क्या होती है। सबसे पहले आपको ये बात अच्छे से ध्यान रखनी है, स्ट्रेस बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस होती है। This is internal resistance of a material, ठीक है, इंटरनल रेजिस्टेंस। तो पहली इंपॉर्टेंट बात जो आपको स्ट्रेस के बारे में पता होनी चाहिए, जिसे आप हिंदी में प्रतिबल बोलते हो, हिंदी में आप इसे क्या बोलते हो, प्रतिबल। ये किसी भी बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस है। इंटरनल रेजिस्टेंस का मतलब होता है आंतरिक प्रतिरोध। अब इस बच्चों इस बात को ध्यान से समझना, ये आती कब है? जब आप किसी बॉडी के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं। जब एक्सटर्नल फोर्स बॉडी के ऊपर अप्लाई की जाती है। देखो अभी मैं लेक्चर में कुछ स्टार्टिंग में बेसिक रख रहा हूं, ठीक है, बेसिक रख रहा हूं, ठीक है, अभी मैं कुछ बेसिक रख रहा हूं, ध्यान रखना। अभी स्टैंडर्ड टॉपिक्स पे हम आएंगे, जो टॉपिक्स के बारे में डेप्थ है उस पर भी हम जाएंगे, ठीक है, लेकिन अभी मैं स्टार्टिंग में थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ डिस्कस कर रहा हूं, तो वो जो एडवांस चीजें हैं वो क्लास में ज्यादा अच्छे से डिस्कस हो पाती हैं बच्चों, ठीक है। <coughs> स्ट्रेस वो है जो UKPSC दे रहा है बच्चों को, बढ़िया है, ठीक है। बोस रोनी, आप कौन से टॉपिक स्किप कर दिए भाई, कौन से टॉपिक स्किप कर दिए तुम्हारे, ठीक है, ओके। देखो स्ट्रेस क्या होता है, बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। बॉडी का क्या होता है, internal resistance of a material. जब एक्सटर्नल फोर्स, जब एक्सटर्नल फोर्स बॉडी पर अप्लाई किया जाता है, when you apply external force on the body, ठीक है, बॉडी उसके लिए कुछ रेस्पॉन्स देती है। जैसे मान लिया मेरी ही बॉडी है, जब मैं कोई एक्सटर्नल फोर्स, मान लिया मैं लटक जाता हूं कहीं पर, तो मटेरियल जो मेरा, मतलब हम लोगों का मसल्स हैं उनके अंदर स्ट्रेन आएगी या स्ट्रेच आएगा और फिर एक पॉइंट पर आकर वो इक्विलिब्रियम करेगा। तो उस वक्त हमारा पूरा जो फाइबर्स हैं या जो रेशे हैं, जो मसल्स हैं, वो खिंची हुई होंगी। उस खिंची हुई अवस्था में वो मटेरियल उतना लोड रजिस्ट कर पा रहा है। मतलब ये हुआ कि आपका जब भी मटेरियल के अंदर स्ट्रेस होगा, ठीक है, वो किसी ना किसी किससे अटैच होगा, स्ट्रेन से। स्ट्रेन मतलब खिंचाव या दबाव, स्ट्रेन कुछ भी हो सकता है। एसएससी जेई के लिए सफिशिएंट है क्या? अरे बिल्कुल सफिशिएंट है, आप टेंशन मत लो। हाँ, अर्दन डैम वाला टॉपिक इरिगेशन में मैंने सबको बताया है भाई, चिंता मत करो। आप लोगों को उस तरह से पढ़ाया जाएगा जिस तरह से आपको कहीं पढ़ाया नहीं गया है, ये बात मेरी गारंटी है। और इसे मैं क्यों नहीं पढ़ा रहा हूं, इसका सबसे बड़ा कारण है आपको theory of seepage soil mechanics में अगर नहीं पढ़ी है तो अर्दन डैम आपको बहुत मुश्किल हो जाएगा समझना। और थ्योरी ऑफ सीपेज मैंने बता दिया है कौन पढ़ाने वाले हैं, तो आपको वेट करना चाहिए, थोड़ा सा थोड़ा सा वेट करना चाहिए, ना कि बेचैन हो जाना चाहिए। बच्चे आजकल बहुत बेचैन हो जाते हैं, UKPSC को लेके भी और उसमें भी लेके। अर्दन डैम बहुत अच्छे से पढ़ाया जाएगा, कहीं आपने पढ़ा नहीं होगा ऐसा, ठीक है, ये बात मेरी लिख लेना अभी। क्लियर है पॉइंट? हाँ, लेक्चर फर्स्ट में हमने लोड्स के टाइप पढ़े थे, हमने लेक्चर फर्स्ट में ये चीज देखी थी, लोड कितनी तरह के होते हैं, उनके क्या इंपैक्ट होते हैं, लोड कितनी तरह के होते हैं, एक्सियल लोड, हमने ये सारी चीजें देखी थी। लेक्चर वन हो गया था, लेक्चर टू में हम स्ट्रेस के अंदर हैं। अगर आ, वो आपको बता देंगे कोचिंग, भाई यूट्यूब पे ही जानोगे क्या सारा, यहाँ पढ़ने आए हैं हम लोग, यूट्यूब पे ही सारी चीजें जानेंगे क्या? हम्म, थोड़ा आप लोगों को आज जो जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में अटैच है उन सबको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक है भाई, नहीं होगा कंप्लीट, ठीक है। ऑफलाइन लेक्चर है, आज बारिश हो रही है, ऑफलाइन लेक्चर है, इसे लाइव किया गया है, ठीक है। टाइम नहीं है भाई, आपको क्या लगता है, आपको इतना समझना चाहिए कि इतना ज़्यादा है आप लोगों को ऑफलाइन बैचेस में, ऑनलाइन बैचेस में पढ़ाना होता है, यूट्यूब पे उतना टाइम नहीं मिल पा रहा है पढ़ाने का, अगर मिलता तो मैं ज़रूर पढ़ाता, ठीक है। ओके चलो, स्ट्रेस क्या होता है? बॉडी का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है जो बॉडी ऑफर करती है जब उस पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया जाता है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। अभी मैं कमेंट्स दस मिनट बाद लूंगा, पहले कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं। ओके, जब एक्सटर्नल फोर्स बॉडी पर अप्लाई किया जाता है, जब एक्सटर्नल फोर्स बॉडी पर अप्लाई किया जाता है, ठीक है, तो बॉडी के अंदर स्ट्रेन डेवलप होती है, बॉडी के अंदर स्ट्रेन आएगी, ऑब्वियस सी बात है। जब अब मैं फिर से कभी बच्चे ये कहें सर बॉडी दो तरह की होती है, वो हम कल के लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। बॉडी डिफॉर्मेबल भी होती है, रिजिड भी होती है, और जो हम STRENGTH OF MATERIAL में हम डिस्कस करने वाले हैं दैट इज डिफॉर्मेबल बॉडीज। और डिफॉर्मेबल बॉडीज में जब आप कोई फोर्स अप्लाई करोगे तो बॉडी के अंदर कोई ना कोई स्ट्रेन जरूर आएगा, there will be some strain. अगर स्ट्रेन रहेगा बॉडी के अंदर, मतलब किसके कारण से स्ट्रेन होता है, स्ट्रेस के कारण ही स्ट्रेन होता है, या स्ट्रेन आपकी बॉडी के अंदर जनरेट होती है, तो वो हेल्प करती है आपको स्ट्रेस को कंप्यूट करने के लिए। <clears throat> भाई जब भी कोई चीज समझना है उसे टाइम दो, ठीक है, उसे टाइम देना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान से समझना, बिल्कुल दोनों लैंग्वेज में ही पढ़ाते हैं। तो बॉडी के अंदर स्ट्रेन डेवलप होती है, याद रखना। अब ये जैसे मान लो आपने कोई बॉडी को कंसिडर किया, आपने किसी बॉडी को कंसिडर किया और आपने इस पे कोई लोड अप्लाई किया, और जैसे ही आपने ये इधर से मान लो फिक्स्ड है, जैसे ही आपने इस पर लोड अप्लाई किया, आप देख सकते हैं ये एक्सियल टेंशन फोर्स है। ये कैसा फोर्स है? एक्सियल टेंशन फोर्स। ये एक्सियल टेंशन फोर्स है, तो ये आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेन आएगा। तो बॉडी के अंदर जो स्ट्रेन आया है वो आपका बॉडी के अंदर क्या डेवलप कर रहा है? स्ट्रेस। और वो स्ट्रेस क्या कर रहा है? वो स्ट्रेस इस एक्सटर्नल फोर्स को बैलेंस कर रहा है, वो फोर्स को बैलेंस कर रहा है। तो बॉडी के अंदर जब खिंचाव आ रहा है या बॉडी के अंदर जो स्ट्रेन आ रही है, उसी की वजह से आप बॉडी के अंदर क्या देख रहे हैं, एक स्ट्रेस भी डेवलप हो रही है। आप दूसरे शब्दों में यह भी कह सकते हैं जो स्ट्रेस जनरेट हो रहा है उसकी वजह से बॉडी के अंदर कुछ स्ट्रेन आ रही है, और वो स्ट्रेन या वो स्ट्रेस एक्सटर्नल फोर्स को इक्विलिब्रियम में रखने के लिए डेवलप हो रही है। बॉडी के ऊपर जितना आप फोर्स अप्लाई करेंगे, स्ट्रेस बॉडी के अंदर उसी अकॉर्डिंग डेवलप होगी, ताकि वो उस एक्सटर्नल फोर्स को रजिस्ट कर सके, ताकि उस एक्सटर्नल फोर्स के इफेक्ट को रजिस्ट कर सके। अब सोचो, ये बात अगर आपको ध्यान से समझनी है तो आप इस चीज को सोचो, अगर आपने कोई और फोर्स लगाया और सपोज करो आपने फोर्स का मैग्नीट्यूड बढ़ा दिया, तो आपने अगर फोर्स का मैग्नीट्यूड बढ़ाया तो स्ट्रेन बॉडी के अंदर और ज्यादा हो जाएगी, बॉडी के अंदर और ज्यादा स्ट्रेन आएगी, तो उससे क्या हो रहा है, और ज्यादा स्ट्रेस डेवलप हो रही है और हाइयर स्ट्रेस डेवलप हो रही है। तो जितना आपका फोर्स का मैग्नीट्यूड होगा उसी अमाउंट में आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेन आएगी और उसी अमाउंट में स्ट्रेस जनरेट होगी। तो स्ट्रेस बेसिकली डेवलप होती है एक्सटर्नल फोर्स के इफेक्ट को काउंटर बैलेंस करने के लिए, या एक्सटर्नल फोर्स का जो इफेक्ट होता है किसी भी मटेरियल के ऊपर उसे बैलेंस करने के लिए बॉडी के अंदर स्ट्रेस जनरेट होती है। तो देखो अब यहां पर यह भी बात जरूरी है बच्चों जानना कि बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस होती है, stress develops ड्यू टू या stress develop to counteract the effect of effect of external force. External force के इफेक्ट को काउंटरैक्ट करने के लिए स्ट्रेस डेवलप होती है। हाँ ये देखो, ये, ये आए बच्चे कि पहले क्या आएगी, स्ट्रेन या स्ट्रेस, वो ये वही सवाल है, पहले क्या आया था, अंडा या मुर्गी, ठीक है। ये पता नहीं, ये बच्चे मैं, मैं देखता हूँ कई बच्चों को, ठीक है, ये कई बच्चे आते हैं मेरे पास ये सवाल लेके, सर पहले क्या आएगा, स्ट्रेस आएगी कि स्ट्रेन आएगी, ठीक है। अब अरे भाई पहले अंडा आया था कि मुर्गी आई थी, ऐसे सवाल नहीं पूछने चाहिए। ये, ये कई टीचर्स या कई बच्चे इतनी गलत तरीके से समझ लेते हैं पहले क्या आएगा, स्ट्रेन या स्ट्रेस, वो समझ नहीं पा रहे हैं। These are simultaneous process. Strain से ही स्ट्रेस आ रही है और स्ट्रेस से ही स्ट्रेन आ रही है भाई। ये देखो, ये बच्चे वाइज मैन ने लिख दिया स्ट्रेन आएगी। अरे कहाँ पढ़ के आते हो भाई, पहले स्ट्रेन आएगी फिर स्ट्रेस आएगी, ठीक है। क्या पढ़ के आते हो तुम, हैं? वो कह रहे हैं नेगी मुर्गी, मुर्गी आएगी पहले। अरे पार्ट 2 आ जाएगा, आज शाम को आ जाएगा, ठीक है, आज शाम को आ जाएगा, चिंता मत करो उसकी। अब वो कह रहा है कि मुर्गी आएगी। अरे भाई stress is a derived concept, याद रखना, stress is a derived concept, ये एक डेराइव्ड कॉन्सेप्ट है। क्या है ये? Derived concept. ये, ये फालतू की बातें मत करना, पहले स्ट्रेस आएगी कि स्ट्रेन आएगी, कुछ पहले बाद में नहीं होता भाई, पता नहीं क्या क्या पढ़ते हैं। तो को, अरे कोई पहले नहीं आएगा, दोनों एक साथ आएँगे, ठीक है। जैसे जैसे स्ट्रेन आ रही है वैसे वैसे स्ट्रेस बढ़ रही है, जैसे जैसे स्ट्रेन आ रही है वैसे वैसे स्ट्रेस बढ़ रही है। ये कुछ, अ, कुछ ऐसे, मतलब मुझे नहीं पता कहाँ से पढ़ के आते हैं बच्चे ये कि स्ट्रेस आएगी स्ट्रेन आएगी, कौन इन्हें ये सिखा देता है, ठीक है। वो स्ट्रेस आएगा सर, अरे कुछ नहीं आएगा भाई, शांत रहो। स्ट्रेस आएगा कि स्ट्रेन आएगी, हे भगवान। देखो पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, उसके बाद फिर मत चिल्लाना कौन आएगा पहले और कौन नहीं आएगा पहले। वो कैसे सर? <laughs> स्ट्रेस एक डेराइव्ड कॉन्सेप्ट है, मेरी बात ध्यान से सुनना, कभी सेंट वेनेंट प्रिंसिपल पढ़ा हो तो बात समझ भी आए तुम्हारे दिमाग में। ये देखो इधर ध्यान से देखना, जब आप किसी मटेरियल के ऊपर स्ट्रेस अप्लाई करते हैं, जब आप किसी मटेरियल के ऊपर फोर्स अप्लाई करते हैं, तो उसके अंदर आपका एक्चुअल डिफॉर्मेशन जो होता है, एक्चुअल डिफॉर्मेशन जो होता है वो इस तरह से होता है। जो लोड के नजदीक है वहाँ तो स्ट्रेसेस ज्यादा होती है, और लो किनारों पर स्ट्रेस कम होती है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, एक्चुअल स्ट्रेस का जो कैलकुलेशन है वो इतना आसान नहीं है। हम लोग क्या करते हैं, थ्योरी ऑफ इलास्टिसिटी का यूज करके, थ्योरी ऑफ इलास्टिसिटी या और तरह के कॉन्सेप्ट्स का यूज करके हम स्ट्रेस को कंप्यूट करते हैं with the help of strain. हम ये मानते हैं stress is proportional to strain, या जो भी stress is proportional to strain की पावर एक बटा दो, जो भी मान रहे हैं हम लोग, ठीक है। ध्यान से सुनना, फिर मत करना पता नहीं कहां से पढ़ के आते हैं, स्ट्रेस आएगी पहले स्ट्रेन आएगी। भाई स्ट्रेन एक फिजिकल क्वांटिटी है, फिजिकल क्वांटिटी है, it, it can be measured, it can be measured, but in general जब हम थियोरेटिकली बात कर रहे हैं, अपने कैलकुलेशन पर्पस के लिए बात कर रहे हैं, stress is a derived concept. बताया कुछ और जाता है बच्चों को, बुक्स में कुछ और लिखा होता है और कुछ गुरु महाराज कुछ और ही समझ लेते हैं। भाई ध्यान से सुनना ये बात, stress is a derived concept. क्या है? डेराइव्ड कॉन्सेप्ट है, which can be derived by knowing the strain. अगर आपको स्ट्रेन वैल्यू पता है तो आप स्ट्रेस को निकाल लेते हो, ये कहने की बात आ रही है यहां पर, ठीक है, ये बात कहने की आ रही है। अब अगर हम ये कहें स्ट्रेन की वैल्यू हमें पता है तो उससे हम स्ट्रेस को कंप्यूट कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है स्ट्रेस बाद में आएगी स्ट्रेन पहले आएगी, ये मतलब इसका बिल्कुल भी नहीं है। जब मटेरियल को खींचा जाता है तो उसमें एक साथ ही स्ट्रेन और स्ट्रेस चलती हैं। खींच रहे हो, खींच रहे हो, स्ट्रेस भी बढ़ रही है, स्ट्रेन भी बढ़ रही है, ठीक है। और एक पॉइंट आया इक्विलिब्रियम, जहां पर जितना स्ट्रेस जनरेट हुआ उसने एक्सटर्नल फोर्स को बैलेंस कर दिया। अब वो स्ट्रेस एक्सटर्नल फोर्स को बैलेंस कर रही है तो उस फोर्स के कारण मैक्सिमम उतना ही स्ट्रेस जाएगा। तो स्ट्रेन और स्ट्रेस दोनों मटेरियल के अंदर अगर बात करें एक साथ आ रही है, लेकिन चूंकि स्ट्रेस एक को मेजर नहीं किया जा सकता किसी इक्विपमेंट से, we can measure only strain. So हम स्ट्रेस को क्या बोलते हैं? ये एक डेराइव्ड कॉन्सेप्ट है जिसे स्ट्रेन के आधार पर कुछ इलास्टिसिटी थ्योरी या कहीं अन्य थ्योरीज का यूज करके हम इसे कंप्यूट करते हैं on the basis of strain. इसीलिए कहते हैं स्ट्रेन को हम इजीली मेजर करते हैं, उसके आधार पर हम स्ट्रेस को निकालते हैं। और कई लोगों ने क्या मान लिया है ये कि स्ट्रेन पहले आएगी कि स्ट्रेस पहले आएगी, ये मान के बैठे हैं। ये आई कुछ बात समझ जिसने पूछा था ये क्वेश्चन? अरे आई कुछ बात समझ के नहीं?
जिसने ये क्वेश्चन पूछा स्ट्रेस आएगी कि स्ट्रेन आएगी, भाई स्ट्रेस और स्ट्रेन, स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों साइमल्टेनियस आती है मटेरियल में। ऐसा नहीं कि स्ट्रेन पहले आएगी फिर स्ट्रेस आएगी या फिर स्ट्रेस आएगी फिर स्ट्रेन आएगी, ऐसा नहीं होता भाई। अब यहां पर हमने ये कहा स्ट्रेस को हम डिफाइन कैसे करते हैं, how do we define stress, stress को हम डिफाइन कैसे करते हैं? हाँ कोई बात नहीं, स्लो भी चलेंगे, लेकिन बच्चे क्वेश्चन ही ऐसा पूछ रहे थे बीच में ही कि सर स्ट्रेन आएगी पहले स्ट्रेस आएगी, ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे थे। ऐसा क्वेश्चन थोड़े ही होता है। स्ट्रेस के बिहाफ पर, ठीक है, स्ट्रेस के बिहाफ पर आपको, सॉरी, स्ट्रेन के बिहाफ पर आपको स्ट्रेस कैलकुलेशन करनी होती है, इसलिए हम कहते हैं हमें स्ट्रेन पता चल जाती है, उसके बाद हम स्ट्रेस को कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, चलो सोल इन पहाड़, ठीक है भाई, वो कह रहे थैंक यू, ओके। चलो अब बात ये इतनी सी है बच्चों, स्ट्रेस और स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट आपको समझ आना चाहिए। मैं आपको बेसिक बताना चाह रहा हूं, स्ट्रेस को हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। स्ट्रेस, स्ट्रेस को जनरली जब आप लोग पढ़ते हो ना, एफ अपॉन ए, जब आप स्ट्रेस को पढ़ते हो ना, फोर्स अपॉन एरिया, बच्चों ये एक्चुअल स्ट्रेस नहीं होती, ये हमेशा ध्यान रखना, ये होती है एवरेज स्ट्रेस। एवरेज स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है एक्चुअल स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन। मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मैं यहां पर कोई लोड अप्लाई कर दूं तो एक्चुअल स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है, अभी मैं बहुत डेप्थ में नहीं बता रहा हूं आप लोगों को, लेकिन मैं फिर से आपको क्लियर कर देता हूं। एक्चुअल स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होता है, जैसे जैसे हम दूर जाएंगे, जैसे जैसे हम यहां से दूर जाएंगे तो स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन, स्ट्रेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो यूनिफॉर्म होता चला जाएगा। स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्म। ठीक है, स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा, यूनिफॉर्म। कैसे मैं दिखाता हूं आपको, इस तरह से। अब हम उधर की तरफ चले जाएंगे तो फिर से वो ही शुरू हो जाएगा। अब ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, स्ट्रेस मैक्सिमम कहां होती है, जहां लोड के आसपास, और किनारों पर जाते जाते स्ट्रेस कम होती है। तो एक्चुअल स्ट्रेस अगर किसी को देखनी हो तो वो आपकी ऐसे नहीं लिखी जाती, वो आपकी लिखी जाती है डेल्टा ए, मतलब वो आपको उस पर्टिकुलर एरिया के लिए स्पेसिफाई करनी होगी। लेकिन जब हम कैलकुलेशन वर्क करते हैं तो हम स्ट्रेस को यूनिफॉर्म मानते हैं। स्ट्रेस को हम क्या एज्यूम कर लेते हैं, यूनिफॉर्म। और ये जो स्ट्रेस होती है ये हमारी एवरेज होती है, और एवरेज स्ट्रेस को लिखने का प्रचलन होता है force upon area, that is internal resistance. ये बात ध्यान रखना, internal resistance offered by a offered by per unit area, per unit area of a body to resist, to resist external force is called, is called stress. उसे हम क्या बोलते हैं? स्ट्रेस बोलते हैं। ट्रू स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेन अलग कॉन्सेप्ट है भाई। लॉरेंस बिश्नोई, बड़े फैन लगते हो तुम लॉरेंस बिश्नोई के, अपना नाम यही रख लिया है भाई, तो जेई क्यों बन रहे हो फिर? ओके, तो बेसिकली स्ट्रेस क्या होता है? ये आंतरिक प्रतिरोध होता है, ठीक है, प्रति इकाई क्षेत्रफल द्वारा, ऐसे हिंदी में बोलते हैं ना, प्रति इकाई क्षेत्रफल के द्वारा जो एक्सटर्नल फोर्स के, एक्सटर्नल फोर्स के प्रभाव को रोकने के लिए, रोकने के लिए उत्पन्न होती है, ठीक है। आंतरिक प्रतिरोध प्रति इकाई क्षेत्रफल के द्वारा जो एक्सटर्नल फोर्स के प्रभाव को रोकने के लिए उत्पन्न होती है, उसे हम स्ट्रेस बोलते हैं। और जब हम लिखते हैं स्ट्रेस को force upon area, that is called stress distribution near load is maximum. और हाँ बिल्कुल ठीक बात है, लोड के आसपास अधिकतम रहता है, लोड के आसपास अधिकतम रहता है, लोड से दूर स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन कम हो जाता है, एक्चुअल ये वेरिएशन होता है। लेकिन जैसे जैसे हम अवे फ्रॉम द लोड जाते हैं तो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होना शुरू हो जाता है, स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होना शुरू हो जाता है। देखो वेरिएशन आप विथ के अलोंग देख रहे हो, वेरिएशन अलोंग विथ देख रहे हो, जब आप लोड से दूर जा रहे हो इन टर्म्स ऑफ डेप्थ तो आपका स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होना शुरू हो जाता है। लेकिन बच्चों लोड के नजदीक अगर आप देखोगे स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से रहता है। लेकिन अभी इस कॉन्सेप्ट पर हम बाद में आएँगे, पहले हम बेसिक चीज को कवर करते हैं। Internal resistance offered by a, offered by per unit area of a body to resist external force is called stress. External force को रेजिस्ट करने के लिए जो बॉडी का बच्चों, बिल्कुल ओके ठीक है, ठीक है, समझ आया ये? हाँ बारिश हो रही है यहां पर, ठीक है, उसे स्ट्रेस बोलते हैं। अब now come to the stress के टाइप क्या होते हैं बच्चों। स्ट्रेस हमेशा दो ही टाइप की होती है, स्ट्रेस केवल दो टाइप की होती है, stress is of two types, आप सबको ध्यान रखना है। एक तो होती है नॉर्मल स्ट्रेस एक होती है शीयर स्ट्रेस। इसमें आप और तरह के टाइप्स भी ऐड कर सकते हैं, बट इन जनरल क्लासिफिकेशन दो तरह की स्ट्रेस कही जाती है, नॉर्मल और शीयर। नॉर्मल स्ट्रेस में क्या होता है? नॉर्मल स्ट्रेस होती है which is perpendicular to the surface, जो सतह के परपेंडिकुलर हो जिस पर यह कार्य कर रही हो। मान लो ये सतह है और ये स्ट्रेस है, तो स्ट्रेस सतह के परपेंडिकुलर है, स्ट्रेस सरफेस के क्या है? परपेंडिकुलर, तो ये नॉर्मल स्ट्रेस है। And what is shear? Which is tangential. Tangential को हम क्या बोलते हैं? स्पर्शीय, which is tangential to surface. जो सतह के टेंजेंशियल होती है उसे हम शीयर स्ट्रेस बोलते हैं। अब सरफेस के टेंजेंशियल को हम शीयर स्ट्रेस बोलते हैं। बिल्कुल स्ट्रेस को कैलकुलेट करने के लिए हम यूनिफॉर्म स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन को एज्यूम करते हैं। बिल्कुल सही बात है, टेक्निकल राय, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है। अब यहां पर which is tangential to surface, जो सतह के टेंजेंशियल है that is shear, और नॉर्मल क्या है? Which is perpendicular to surface, जो आपके सतह के परपेंडिकुलर है वो नॉर्मल है, और जो सतह के टेंजेंशियल है वो शीयर है। अब कहानी यहां से शुरू होती है। जो नॉर्मल स्ट्रेस होती है वो कितनी तरह की होती है? नॉर्मल स्ट्रेस कितनी तरह की हो सकती है बच्चों? नॉर्मल स्ट्रेस हो सकती है एक्सियल स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस के अंदर आ सकती है बेंडिंग स्ट्रेस, और नॉर्मल स्ट्रेस के अंदर आ सकती है बियरिंग स्ट्रेस। ये सभी स्ट्रेसेस नॉर्मल स्ट्रेस की कैटेगरी में जाती हैं। तो एग्जाम में कोई तुमसे पूछे कि नॉर्मल स्ट्रेस क्या होती है, तो एक्सियल स्ट्रेस भी नॉर्मल है, बेंडिंग भी नॉर्मल है, और आपकी बियरिंग स्ट्रेस भी नॉर्मल स्ट्रेस की कैटेगरी में जाती है, क्योंकि ये सारी, बिल्कुल ये सारी स्ट्रेसेस आपकी सतह के परपेंडिकुलर लगती हैं। अब फॉर एग्जाम्पल मान लो ये कोई मटेरियल है और इस मटेरियल पर आपने इधर एक लोड अप्लाई कर दिया है, इस तरह से आपने इधर भी एफ फोर्स अप्लाई किया है, इधर भी एफ फोर्स अप्लाई किया है, तो ये इसकी एक्सिस के अलोंग है, तो ये लोड एक्सियल है। और अगर आप इसके किसी भी सेक्शन को एनालाइज करेंगे, अगर आप इसके किसी भी सेक्शन को एनालाइज करेंगे, बच्चों ध्यान से देखना, अगर आप इसके किसी भी सेक्शन को एनालाइज करेंगे तो उस सेक्शन के ऊपर इस लोड को रोकने के लिए कुछ ना कुछ स्ट्रेस जनरेट हुई होगी, तो वो स्ट्रेस आपकी एक्सियल स्ट्रेस कहलाएगी, और वो नॉर्मल इसलिए है क्योंकि जिस सेक्शन पर वो लग रही है उसके परपेंडिकुलर है। अब इसका मतलब ये नहीं है इसके सारे सेक्शन स्ट्रेस्ड होंगे, इस मटेरियल के अंदर जितने भी सेक्शन है उन पर कुछ ना कुछ स्ट्रेस होगा। क्लियर है पॉइंट? तो जब हम इसे एवरेज कंडीशन में लिखते हैं, एवरेज कंडीशन में हम क्या लिखते हैं? एवरेज कंडीशन में हम लिखते हैं फोर्स अपॉन एरिया। अगर हम स्ट्रेस के डिस्ट्रीब्यूशन को यूनिफॉर्म मान लें, फॉर यूनिफॉर्म स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन, ये बात सही है, यूनिफॉर्म स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, ये एफ अपॉन ए लिखा करते हैं हम लोग। अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना है। ये फोर्स वाली बात तो समझ आ गई। अब तुम ये देखो एक्सियल स्ट्रेस, एक्सियल स्ट्रेस की जब हम बात करते हैं, ये भी दो पर, तर, तरह की हो सकती है बच्चों। एक्सियल स्ट्रेस में एक हो सकती है एक्सियल टेंसाइल स्ट्रेस और एक्सियल कंप्रेसिव स्ट्रेस, ठीक है। एक्सियल स्ट्रेस को आप डायरेक्ट स्ट्रेस भी बोल सकते हो, ठीक है, डायरेक्ट कंप्रेसिव, डायरेक्ट टेंसाइल ऐसा भी बोल सकते हो आप लोग, ठीक है। डायरेक्ट स्ट्रेसेस भी आप इसे बोल सकते हो। एक्सियल स्ट्रेस को आप क्या बोल सकते हो, डायरेक्ट स्ट्रेस भी बोल सकते हो। खैर अभी एक क्लासिफिकेशन ऐसे भी होती है, डायरेक्ट स्ट्रेस, इनडायरेक्ट स्ट्रेस। एक क्लासिफिकेशन मैंने बताई नॉर्मल स्ट्रेस और शियर स्ट्रेस, एक होती है डायरेक्ट स्ट्रेस, इनडायरेक्ट स्ट्रेस, ठीक है, तो वो भी बताते हैं। बिल्कुल अभी देखो आपके लिए सारी चीजें लगाई हुई है, सारी चीजें बताई हुई हैं, वो अभी एक मिनट में आपको सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे, ठीक है, एक मिनट में भी आपको सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। ओके, अब ध्यान से सुनना। देखो आज बारिश की वजह से जो ऑफलाइन क्लास होनी थी वो ऑनलाइन चल रही है। <clears throat> बिल्कुल टेंजेंशियल स्ट्रेस का भी एग्जांपल देंगे, रुक जाओ भी, बात पूरी खत्म करने दो। बेंडिंग स्ट्रेस की बात करते हैं बच्चों। बेंडिंग स्ट्रेस, अब बेंडिंग स्ट्रेस होती है ड्यू टू ट्रांसवर्स लोडिंग। अब जैसे आपके पास कोई भी बीम स्ट्रक्चर है, ठीक है, बीम है आपके पास कोई, फॉर एग्जाम्पल ये बीम किसी सपोर्ट पर टिका हुआ है, ये किसी सपोर्ट के ऊपर टिका हुआ है, आपने इस बीम के ऊपर कोई ट्रांसवर्स लोडिंग अप्लाई कर दी और ट्रांसवर्स लोडिंग के कारण ये बीम इस तरह से झुक रहा है, मान लो इस तरह से झुकाव आ रहा है इसके अंदर, तो आप ये बात देख सकते हैं, आप ये बात अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर झुकाव आ रहा है तो नीचे की साइड क्या है, टेंसाइल, ये मैंने आपको बताया था, और ऊपर की साइड क्या है, कंप्रेशन, क्योंकि सैगिंग कंडीशन है ये, ये सैगिंग कंडीशन है, ऊपर कंप्रेशन है, नीचे टेंशन है। तो यहाँ पर आप सभी लोगों को पता है, अगर मैं इसका क्रॉस सेक्शन आपको बना के दिखाऊं, अगर इसका क्रॉस सेक्शन आपको बनाकर दिखाऊं तो बच्चों ये मैंने आपको दिखाया भी था, एक डायग्राम्स की हेल्प से मैंने आपको दिखाया भी था। जब भी बेंडिंग आती है, बेंडिंग आती है तो स्ट्रेसेस सतह के नॉर्मल होती है, ये सरफेस है और सरफेस के परपेंडिकुलर होती है, सरफेस के क्या होती है, परपेंडिकुलर, तो इसीलिए बेंडिंग स्ट्रेस को भी नॉर्मल स्ट्रेस की कैटेगरी में डाला जाता है।
बेंडिंग स्ट्रेस को नॉर्मल स्ट्रेस की कैटेगरी में डाला जाता है। अब देखो, एक हिस्से पर आपके सारे एरो उधर है और एक हिस्से के बाद इधर है, तो ये आपका बच्चों ध्यान रखना, ये भी आपका क्या कहलाता है, बेंडिंग स्ट्रेस आपकी क्या कहलाती है, बेंडिंग स्ट्रेस बच्चों आपकी एक तरह से नॉर्मल स्ट्रेस ही होती है। बेंडिंग स्ट्रेस आपकी क्या होती है, नॉर्मल, क्योंकि इस पर भी सतह के ऊपर वाले हिस्से पर क्या लग रहा है सारा, कंप्रेशन। तो ऊपर वाले हिस्से पर जो भी स्ट्रेस है वो कंप्रेसिव है और नीचे वाले हिस्से पर क्या है, टेंसाइल। देखो इस तरह से, तो आपकी सतह के परपेंडिकुलर है बेंडिंग, और बेंडिंग की खास बात क्या है, सोम डेंजरस सब्जेक्ट है, डेंजरस नहीं है भाई, सोम आसान सब्जेक्ट है, बस समझने की बात है, ठीक है, ध्यान से सुनना आप। यहां पर बेंडिंग स्ट्रेस क्या होती है, जो सतह के क्या हो, परपेंडिकुलर। और आपके पास बेंडिंग की खास बात यह है कि ये आपकी जर्नली आप देख सकते हैं, ये कंप्रेशन और टेंशन दोनों एक साथ आते हैं। तो बेंडिंग स्ट्रेस भी आपकी कितनी तरह की हो सकती है, दो, बेंडिंग कंप्रेशन और दूसरा bending tension. Bending compression, bending tension, ये भी आपकी दो तरह की हो सकती है। जैसे एक्सियल स्ट्रेस थी ना, एक्सियल टेंसाइल, एक्सियल कंप्रेसिव, ये भी आपकी दो तरह की होती है, bending compression, bending tension. But difference है, यहां पर अगर टेंसाइल लोड लगा होगा तो टेंसाइल स्ट्रेस आएगी, यहां पर अगर कंप्रेसिव लोड लगा होगा तो कंप्रेसिव स्ट्रेस आएगी, ठीक है। लेकिन यहां पर बेंडिंग लोड लगने से एक ही टाइम पर दोनों तरह की स्ट्रेसेस उत्पन्न हो जाती हैं, एक हिस्से में बेंडिंग कंप्रेशन और एक हिस्से में, एक हिस्से में बेंडिंग टेंशन। तो आपका बेंडिंग स्ट्रेसेस के कारण बच्चों बहुत जल्द आएगी भाई, बहुत जल्द आएगी, चिंता मत करो, किसी कारण से डिले है, ठीक है। तो यहां पर बेंडिंग स्ट्रेस की बात समझ आई। अब यहां पर बच्चों बियरिंग स्ट्रेस क्या होती है? बियरिंग स्ट्रेस तब आती है कहानी में जब आपकी का कोई मेंबर या कोई बॉडी किसी सतह के ऊपर रख दियो आपने ऐसे, और आप इसके ऊपर कोई कंप्रेशन, कंप्रेसिव लोड अप्लाई कर दें, आप इसके ऊपर क्या कर दें, कंप्रेसिव, तो ये मेंबर सपोर्टेड है नीचे से, तो इसे नीचे से क्या मिल रहा है, रिएक्शन। तो इस कंडीशन में जो मेंबर के अंदर स्ट्रेस उत्पन्न हो रही है वो स्ट्रेस क्या कहलाएगी, बियरिंग स्ट्रेस, उसे हम क्या बोलते हैं? बियरिंग स्ट्रेस। जब सपोर्ट मिला हुआ हो तो उस स्ट्रेस को हम क्या बोलते हैं? बियरिंग स्ट्रेस बोलते हैं। बियरिंग स्ट्रेस बेसिकली एक कंप्रेसिव स्ट्रेस ही है, but when a material is supported on some, uh, rigid platform, तो उस वक्त जब आप उसे लोड कंप्रेशन में देते हैं तो उसके अंदर जो स्ट्रेस आती है हम उसे क्या बोल सकते हैं? बियरिंग स्ट्रेस बोल सकते हैं। ठीक है, तो बियरिंग स्ट्रेस क्या होती है? तो axial stress, bending stress, bearing. मेरी बात ध्यान से सुनना, आपको सिर्फ इतना याद रखना है, ये वाली स्ट्रेसेस आपकी क्या है? ये स्ट्रेसेस आपकी कहलाती हैं नॉर्मल स्ट्रेसेस। नॉर्मल स्ट्रेस वो होती है जो सरफेस के परपेंडिकुलर रखती है। अब सवाल उठता है शीयर के बारे में कि शीयर स्ट्रेसेस क्या होती है। बच्चों ध्यान रखना, अगर मैं आपसे एक बात बोलूं शीयर स्ट्रेस से पहले मैं आपको एक बात और बोलूं कि अगर स्ट्रेस को क्लासिफाई करना हो, स्ट्रेस को क्लासिफाई करना हो तो याद रखना शीयर स्ट्रेस के बारे में ही बात कर लेते हैं। शीयर स्ट्रेस को अगर वर्गीकृत करना हो दो भागों में कर सकते हैं, डायरेक्ट शीयर स्ट्रेस और दूसरी होती है इनडायरेक्ट शीयर स्ट्रेस। तो शीयर स्ट्रेस बच्चों दो तरह से जनरेट हो सकती है, एक तो डायरेक्ट शीयर स्ट्रेस हो सकती है, एक इनडायरेक्ट। कौन-कौन से कारण हो सकते हैं शीयर जनरेशन के? बच्चों शीयर जनरेशन का सबसे पहला कारण, अगर आपका बीम है, आपका बीम किसी सपोर्ट के ऊपर रुका हुआ है, आपका बीम किसी सपोर्ट के ऊपर टिका हुआ है, आ, आपने इस पर कोई भी, आपने इस पर कोई भी वर्टिकल लोडिंग अप्लाई कर दी है, आपने कोई भी वर्टिकल लोड अप्लाई कर दिया इस बीम पर, तो इस बीम के अंदर किसी भी सेक्शन को अगर आप एनालाइज करोगे, इस बीम के अंदर अगर आप किसी भी सेक्शन को एनालाइज करोगे, ये बात ध्यान से देखना, अगर मान लिया आप ये वाला सेक्शन एनालाइज कर रहे हो, इतना सेक्शन आप एनालाइज कर रहे हो, तो इस सेक्शन के ऊपर उस लोडिंग का जो इफेक्ट होगा उसके कारण एक ऐसी टेंजेंशियल स्ट्रेस जनरेट हुई होगी, एक ऐसी टेंजेंशियल स्ट्रेस जनरेट हुई होगी। ये टेंजेंशियल, ये tangential, sorry, tangential force generate हुई होगी। ये टेंजेंशियल फोर्स कहलाती है डायरेक्ट शीयर फोर्स। ये टेंजेंशियल फोर्स क्या कहलाती है? शीयर फोर्स। इसे हम डायरेक्ट शीयर फोर्स कहते हैं। और इस डायरेक्ट शीयर फोर्स के कारण इसकी सतह पर जो स्ट्रेस आई होगी, सतह पर जो स्ट्रेस आई होगी वो डायरेक्ट शीयर स्ट्रेस है। वो क्या है? Direct shear stress. तो यहां पर ये बात बच्चों मुझे समझ आ रही है, अगर किसी भी सेक्शन को मैं यहां पे दिखा रहा हूं, ये तो बीम का सेक, ये तो बीम साइड से आप देख रहे हो कि लाइन डायग्राम है उसका एक तरह से, और यहां पर उसका सेक्शन है। तो अगर सेक्शन पर कोई ऐसे स्ट्रेस जनरेट हो रही है जो उस सेक्शन के ऊपर टेंजेंशियल है, उसके हर सतह पर कुछ ना कुछ स्ट्रेस होगा, वो बात अलग है कहां कितना होगा, लेकिन उसके टेंजेंशियल अगर सरफेस के टेंजेंशियल है, ये एक बीम डायग्राम है, इस बात को जरा समझना, ये बीम का एक सेक्शन ड्रॉ किया है आपके लिए, ये क्या ड्रॉ हो रहा है? बीम का सेक्शन। और बीम के सेक्शन पर कोई ऐसी स्ट्रेस है, उस स्ट्रेस के कारण क्या है? उस स्ट्रेस का कारण है सेक्शन के ऊपर एक शियर फोर्स का आना। सेक्शन के ऊपर एक वर्टिकल शियर फोर्स के कारण सेक्शन के ऊपर स्ट्रेसेस आई हैं इस तरह से, जो कि उस वर्टिकल शियर फोर्स को रजिस्ट कर रही होंगी। तो ये जो स्ट्रेस सतह के स्पर्शीय है, इसे हम शियर स्ट्रेस बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं? शियर स्ट्रेस। बिल्कुल, किसी के प्लेन के पैरेलल जो लग रही है, that is called shear stress. उसे हम क्या बोलते हैं? शियर स्ट्रेस बोलते हैं बच्चों, उसे हम शियर, शियर स्ट्रेस बोलते हैं। बिल्कुल ठीक है। अब ध्यान से देखना, हमेशा बीम वगैरह के अंदर जो आपकी स्ट्रेस जनरेट हो रही है किसी भी सेक्शन पर वर्टिकल फोर्स के कारण, वो डायरेक्ट शियर स्ट्रेस की कैटेगरी में रखी जाती है। उसे हम डायरेक्ट शियर स्ट्रेस की कैटेगरी में रख, रखते हैं। इसके अलावा किसी भी सतह पर आप रगड़ लगा रहे हो, किसी भी सतह पर आप रगड़ लगा रहे हो तो वो आपकी डायरेक्ट शियर स्ट्रेस ही कही जाएगी। लेकिन बच्चों को जो कंफ्यूजन होता है वो असली कंफ्यूजन होता है इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस में। असली कंफ्यूजन कहां होता है? इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस में। ठीक है, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या होती है उसमें कंफ्यूजन होता है। क्लियर है पॉइंट? तो इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या होता है उसमें कंफ्यूजन होता है। ठीक है, चलो अब इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस कैसे जनरेट होती है? मैंने बताया डायरेक्ट शियर स्ट्रेस किसके कारण जनरेट हो रही है, ये इसका आपको बता एग्जांपल देना हो तो क्या देंगे आप, कह सकते हैं in beams due to vertical loads. इसके अलावा भी बहुत सारी जगह हैं जहां पर डायरेक्ट शियर स्ट्रेस ऑब्जर्व की जा सकती है। जैसे आप लोग स्टील स्ट्रक्चर्स वगैरह में पढ़ते हैं, ठीक है, स्टील स्ट्रक्चर्स में लेसिंग बैटन पढ़ते हैं, सॉरी लेसिंग में तो नहीं, बैटन पढ़ते हैं, बैटन में लॉन्गिट्यूडनल शियर आ जाती है। शियर अबाउट न्यूट्रल एक्सिस क्या लॉन्ग आता है क्या? ऐसा नहीं है। न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आने का मतलब क्या हुआ? न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आने से कोई इसका रिलेशन नहीं है, ठीक है, कोई ऐसा रिलेशन नहीं है कि न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आता है, ठीक है, ओके। अब इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या होता है? इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस दो कारणों से जनरेट हो सकता है। पहला कारण होता है टॉर्जन, ठीक है, और दूसरा कारण हो सकता है due to normal stress. Normal stress के कारण भी इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस आ सकता है, और टॉर्जन के कारण तो आता ही आता है। अब कैसे आता है टॉर्जन के कारण, आप इस डायग्राम को एक बार देखो ध्यान से। अगर आप किसी मटेरियल को ट्विस्टिंग करेंगे, जैसे हाथ को ही देख लो, हाँ मैक्सिमम एट न्यूट्रल एक्सिस है, वो बात अलग है, वो आगे हम देख ही लेंगे। लेकिन एक बात जरा ध्यान समझो, एक बात ध्यान से समझना सब लोग, ठीक है, एक बात ध्यान से समझना कि अगर आप इस चीज को कहें टॉर्जन, इनडायरेक्ट स्ट्रेस में आप ये देख रहे हैं टॉर्जन के कारण कैसे जनरेट होती है, और due to normal stress, due to normal stress कैसे जनरेट हो जाएगी इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस, उसकी कहानी जरा समझो। अब जब भी किसी मेंबर को आप ट्विस्ट करते हो, जब भी किसी मेंबर को आप ट्विस्टिंग करते हो, ठीक है, तो ट्विस्टिंग के कारण उसके सरफेस फाइबर्स और उसके जो रेशे हैं वो ऐसे करके आप देख सकते हो, ऐसे करके शियर को रजिस्ट करते हैं। तो इसका मतलब यह है कि ट्विस्टिंग जनरेट करता है एक ऐसी शियर स्ट्रेस जिसे हम किस कैटेगरी में रख रहे हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस की कैटेगरी में रख रहे हैं। तो ट्विस्टिंग ऑफ मेंबर या टॉर्जन के कारण या ट्विस्टिंग के कारण बच्चों इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस जनरेट होती है। तो टॉर्जन कारण होता है इनडायरेक्ट शियर का, लेकिन ये नॉर्मल स्ट्रेस के कारण कैसे जनरेट होती है आप इस बात को समझो। अगर आपका कोई एलिमेंट है, इसके ऊपर कोई नॉर्मल स्ट्रेस लग रही है, तो बच्चों हो सकता है इस पर नॉर्मल स्ट्रेस है, लेकिन इसके किसी अदर प्लेन पर इस नॉर्मल स्ट्रेस के कारण नॉर्मल और शियर स्ट्रेस एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो ये शियर स्ट्रेस जो कि इस नॉर्मल स्ट्रेस के कारण जनरेट हुई है किसी अदर प्लेन पर, उसे हम क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस। उसे हम क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस। क्या बोला करते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस बोलते हैं। क्या बोला करते हैं, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस। सॉइल का शेयर में failure direct stress shear stress होगी ना। <laughs> ध्यान से समझना, ठीक है, याद रखना सॉइल का जो लोड रेजिस्टेंस मैकेनिज्म है वो बिल्कुल डिफरेंट है, वो बिल्कुल अलग है, और जो हम यहाँ पढ़ रहे हैं STRENGTH OF MATERIAL वो थोड़ा अलग है। सॉइल के अंदर शियर स्ट्रेसेस जो हैं वो ग्रेन टू ग्रेन रेजिस्टेंस पर देखी जा रही है, है ना, तो वहाँ कुछ अलग है। अब यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखूँ, नॉर्मल स्ट्रेस हमने अप्लाई की है, नॉर्मल स्ट्रेस हमने अप्लाई की है, जैसे तुम कह रहे हो सॉइल के अंदर हम कंप्रेसिव लोड अप्लाई करते हैं, लेकिन किसी अदर प्लेन पर आपको देखने को मिलता है उस नॉर्मल लोड के कारण शियर जनरेट हो रही है। उस लोड के कारण क्या जनरेट हो रही है, शियर। तो एक्चुअल में आपने डायरेक्टली लोड ऐसा नहीं लगाया जिससे शियर आएगी, लेकिन उस लोड को अप्लाई करने से किसी अदर प्लेन पर, किसी अन्य प्लेन पर आपकी शियर जनरेट हो रही है। तो शियर का जनरेशन नॉर्मल स्ट्रेस के भी कारण होता है। इसके अलावा इनडायरेक्ट शियर का एक और कारण हो सकता है, ड्यू टू डायरेक्ट शियर। अगर आप डायरेक्ट शियर अप्लाई कर रहे हैं उसके कारण भी इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस जनरेट हो सकती है। कैसे?
कैसे जनरेट हो सकती है? अगर आपने यहाँ पर कोई डायरेक्ट शियर आ भी रही थी, यहाँ पर कोई डायरेक्ट शियर आ भी रही थी, तो इसके कारण भी किसी अदर प्लेन पर, क्यों भाई हो सकता है ऐसा? आपने पढ़ा है ना, चलो आगे देखेंगे ही हम लोग। इसके कारण किसी अंडर प्लेन पर आपकी शियर जनरेशन हो सकता है। आपको ध्यान रखना है बच्चों, अगर आपके पास अब टोटल स्ट्रेस सिस्टम ध्यान से समझें, हमारे पास जो मटेरियल के ऊपर स्ट्रेसेस होती हैं, नॉर्मल और टेंजेंशियल या फिर शियर स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस में हमारे पास एक्सियल बेंडिंग स्ट्रेस आती है और बियरिंग स्ट्रेस आती है, और जबकि इनडायरेक्ट जो हमारी शियर स्ट्रेस है उसमें direct shear stress, indirect shear stress आती है। डायरेक्ट शियर स्ट्रेस वो होती है जो डायरेक्टली लोड के इफेक्ट के कारण किसी सेक्शन पर जनरेट हो जाती है, और इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस वो होती है जो या तो टॉर्जन के कारण जनरेट हो रही हो या फिर किसी मटेरियल पर आपने नॉर्मल स्ट्रेस अप्लाई की हो, उस नॉर्मल स्ट्रेस अप्लाई होने के कारण किसी अदर प्लेन पर, किसी और प्लेन पर नॉर्मल और शियर स्ट्रेस आ गई हो, that is called indirect shear. उसे हम क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस बोलते हैं। क्या बोला करते हैं? इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस बोला करते हैं। बात समझ आया कि नहीं आया? What is indirect shear? Indirect shear क्या हो रहा है, आपने लोड तो अप्लाई किया कुछ और, ठीक है, आपने लोड तो अप्लाई किया कुछ और, लेकिन उसके कारण किसी अन्य प्लेन पर आपकी शियर जनरेट हो गई है। जैसे मोहर सर्किल वाला टॉपिक पढ़ते हैं ना, इनकी डेफिनेशन नहीं चाहिए भाई, आपको इनकी डेफिनेशन नहीं चाहिए, आपको इनको समझना चाहिए, ठीक है। इनकी कोई डेफिनेशन नहीं है कि इनका डेफिनेशन लिख लेगा कोई, बस आपको ध्यान रखनी है कि क्या-क्या होती है। आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं, ठीक है, आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं और इन्हें याद रखना है कि डायरेक्ट शियर स्ट्रेस होती है, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस होती है, टॉर्जन होता है, टॉर्जन के कारण, नॉर्मल स्ट्रेस के कारण आदि के कारण हो सकती है, ठीक है। अब एक मटेरियल जिस पर स्ट्रेस हम एनालाइज कर रहे हैं वो कितनी तरह की स्ट्रेसेस हो सकती है किसी भी मटेरियल पर बच्चों। आपके पास ये एक एलिमेंट का फेस है, ये एक three D state of stress है, ये एक एलिमेंट का फेस है, इसके इस फेस पर जो नॉर्मल स्ट्रेस है दैट इज सिग्मा जेड, और इसके इस फेस पर जो शियर स्ट्रेस एग्जिस्ट कर रही है, एक तो टाउ वाई जेड आप देख सकते हैं, और साथ ही साथ टाउ एक्स जेड। तो आपके एक फेस पर कितनी स्ट्रेसेस हैं आपके पास टोटल, एक तो नॉर्मल और दो शियर, तो मतलब एक फेस पर टोटल स्ट्रेसेस कितनी हुई, तीन।
टोटल स्ट्रेसेस कितनी हुई? तीन। ये बात ध्यान समझना, एक फेस पर टोटल स्ट्रेसेस कितनी हुई? थ्री स्ट्रेसेस। तो टोटल कितने फेस होते हैं किसी भी इस थ्री डी स्पेस, अगर थ्री डी या क्यूबिकल एलिमेंट के कंसिडर करें टोटल छह फेस होते हैं। तो टोटल छह फेस पर कितनी स्ट्रेस आ सकती है? थर्टी सिक्स। लेकिन, लेकिन बच्चों आपको ध्यान रखना है, किसी भी स्टेट ऑफ स्ट्रेस को डिफाइन करने के लिए आपको केवल नाइन स्ट्रेस एलिमेंट चाहिए थ्री डी में। कितने स्ट्रेस एलिमेंट चाहिए? नाइन। कैसे चाहिए नाइन स्ट्रेस एलिमेंट? ध्यान से सुनना, क्योंकि बच्चों अगर आप ध्यान से देखो, अगर कोई मटेरियल इक्विलिब्रियम में है, अगर इस फेस पर सिग्मा एक्स लगा है, अगर इस फेस पर सिग्मा एक्स लगा है तो इसके दूसरे वाले फेस पर इसे इक्विलिब्रियम में रखने के लिए क्या लगेगा? सिग्मा एक्स। अगर इस फेस पर सिग्मा जेड लगा है तो इसके दूसरे फेस पर इक्विलिब्रियम में रखने के लिए क्या लगेगा? सिग्मा जेड। ऐसा ही होगा ना, इधर भी सिग्मा जेड है तो उधर भी सिग्मा जेड है, इक्विलिब्रियम में रखने के लिए होगा ना ये। इधर भी सिग्मा एक्स है तो उधर भी सिग्मा एक्स होगा, ठीक है। अब यहां पर आपको एक बात ध्यान से सुननी है, इधर भी सिग्मा एक्स है उधर भी सिग्मा एक्स है, इधर भी सिग्मा जेड है और उधर भी सिग्मा जेड है, इधर भी सिग्मा वाई है आप देख सकते हैं, और नीचे की तरफ भी सिग्मा वाई होगा। तो इस तरह से आपके छह फेसेस में आप देख सकते हैं नॉर्मल स्ट्रेस केवल कितनी है? तीन। तो आपके किसी भी स्ट्रेस एलिमेंट को, किसी भी, अ, एलिमेंट के ऊपर जो कि थ्री डी में है, नॉर्मल स्ट्रेस उस पर कितनी डिफाइन करनी होंगी? केवल तीन। नॉर्मल स्ट्रेस कितनी एग्जिस्ट कर रही है? तीन। कौन कौन सी नॉर्मल स्ट्रेस है आपकी? सिग्मा एक्स, सिग्मा वाई और सिग्मा जेड। जबकि आपके शियर स्ट्रेस के कितने कंपोनेंट हैं आपको पता होने चाहिए, शियर स्ट्रेस के कितने कंपोनेंट्स पता होने चाहिए। आप ध्यान रखना, ये जो टाउ एक्स वाई है ये इक्वल है इस वाले फेस के स्ट्रेस का, इस तरह से आप देख सकते हैं, और ये टाउ वाई जेड इस वाले टाउ वाई जेड के इक्वल है, और ये टाउ एक्स जेड इस वाले टाउ एक्स जेड के इक्वल है। तो बच्चों ध्यान रखना, शियर स्ट्रेस के केवल आपको छह कंपोनेंट चाहिए होते हैं। कौन कौन से हैं वो छह कंपोनेंट? टाउ एक्स वाई चाहिए आपको, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए? टाउ एक्स जेड चाहिए आपको, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या चाहिए? और आपको क्या चाहिए? टाउ वाई जेड चाहिए आपको। और क्या चाहिए आपको? इसके अलावा बच्चों आपको टाउ वाई एक्स चाहिए, इसके अलावा आपको टाउ जेड एक्स चाहिए, और आपको क्या चाहिए? टाउ जेड वाई। लेकिन अभी कहानी सुनना ध्यान से, तीन नॉर्मल स्ट्रेस और छह शी-, अ, शियर स्ट्रेस के कंपोनेंट है, टोटल कितने हुए आपके? नाइन। अब कहानी क्या है, स्ट्रेस को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं, आप सब लोग ने पढ़ा ही होगा, स्ट्रेस एक टेंसर क्वांटिटी होती है। स्ट्रेस क्या होती है? एक टेंसर क्वांटिटी। और जब हम स्ट्रेस को टेंसर क्वांटिटी डिफाइन करते हैं तो इसका मतलब इ-, हम इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं एक मैथमेटिकल, ठीक है, मैट्रिक्स की फॉर्म में।
ठीक है, हाथ से बनाकर भी समझा देंगे, चिंता ना करो। देखो हम क्या करते हैं स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करने के लिए नॉर्मल स्ट्रेसेस को डायगोनल में रिप्रेजेंट करते हैं, sigma X, sigma Y, sigma Z, जो कि हमारे तीन है। अब इसके अलावा जो हमारे यहाँ पर आते हैं टाउ एक्स वाई और टाउ एक्स जेड, इस तरह से यहाँ पर हमारे पास जो आएगा टाउ वाई एक्स और टाउ वाई जेड, और यहाँ पर जेड एक्स और टाउ आप कह सकते हैं जेड वाई। ये हमारा स्ट्रेस का रिप्रेजेंटेशन है, जिसमें एक दो तीन चार पांच छह, सॉरी छह, ये वाली छह तो हमारे स्ट्रेस एलिमेंट है शीयर के, और हमारे तीन एलिमेंट हैं नॉर्मल के। लेकिन सवाल ये उठता है बच्चों, अगर मटेरियल इक्विलिब्रियम में है, ये थ्री डी कंडीशन में, ये किस कंडीशन में, स्ट्रेस टेंसर थ्री डी कंडीशन में, टोटल कितने एलिमेंट हैं स्ट्रेस के, नाइन एलिमेंट्स। इसीलिए बच्चों याद रखना, स्ट्रेस को हम, स्ट्रेस को हम क्या बोलते हैं, थ्री की पावर टू, मतलब कितने एलिमेंट हैं, नाइन। इसे हम बोलते हैं, ये सेकंड ऑर्डर का टेंसर है, सेकंड ऑर्डर टेंसर कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है स्ट्रेस को, सेकंड ऑर्डर टेंसर कहा जाता है। ठीक है, एक बार और कंसिडर, एक बार और बता देता हूं आपको भाई। इंक्लाइंड प्लेन पर शियर और नॉर्मल दोनों आ सकती हैं और किसी भी प्लेन पर आ सकती हैं, ठीक है, स्टार भारत ध्यान रखना, ध्यान रखना ये बात बच्चों, ध्यान से समझो। नॉर्मल स्ट्रेस और शीयर स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस और शीयर स्ट्रेस, टोटल कितने कंपोनेंट हुए, छह कंपोनेंट हुए। स्ट्रेस क्या है, एक टेंसर क्वांटिटी है, थ्री की पावर टू बराबर नाइन। ये हमारा क्या है, सेकंड ऑर्डर टेंसर है। ये हमारा क्या है, सेकंड ऑर्डर टेंसर कहलाता है स्ट्रेस। इस बात को बच्चों ध्यान रखना आप लोग, जब भी हम बात करते हैं स्ट्रेस टेंसर की, जब भी हम बात करते हैं स्ट्रेस टेंसर की, आप लोगों को ये बात समझनी पड़ेगी भाई, थ्री डी एलिमेंट्स जब हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है, थ्री डी एलिमेंट्स जब हम ड्रॉ कर रहे हैं इस तरह से, ठीक है, तो आपके एक फेस के ऊपर, अब इस बात को समझने के लिए बहुत दिमाग लगाना पड़ेगा। यहां पर ये एक ये फेस हो गया, ठीक है, एक ये फेस हो गया, और इसके अलावा एक ये फेस इस तरह से हो गया, और तीसरी स्ट्रेस जो हो गई हमारी इस तरह से हो गई नॉर्मल। कैसे दिखाएं नॉर्मल को, ठीक है, हाथ से बनाने में थोड़ा मुश्किल है ये।
ऐसे दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास मान लो ये स्ट्रेस है हमारी टाउ जेड एक्स और ये स्ट्रेस है हमारी टाउ जेड वाई, क्योंकि ये प्लेन हमने कंसिडर किया हुआ है जेड दिशा में और ये दिशा हमारी क्या है, एक्स। याद रखना शीयर की एक खास बात है, जैसे टाउ जेड एक्स लिखा गया तो इसका मतलब है जेड प्लेन है और एक्स उसकी डायरेक्शन है। जैसे आप ध्यान से देखो, ये आपकी लिखी गई है टाउ एक्स जेड, ऐसे लिखा जाता है ना, या फिर टाउ जेड एक्स लिखा जाता है। तो यहाँ पर हम एक बात ध्यान रखते हैं, एक लेटर लिखते हैं प्लेन के लिए और एक लेटर लिखते हैं हम किसके लिए, डायरेक्शन के लिए, ठीक है। और इसी तरह से जैसे मैं लिखता हूँ ना टाउ, आ, ऐसे लिख रहा हूँ मान लिया मैं टाउ जेड वाई, तो मान लेता हूँ मैं जेड प्लेन है मेरा और वाई क्या है मेरी, उस स्ट्रेस की डायरेक्शन है, ठीक है, उस स्ट्रेस की डायरेक्शन है। अब मैक्सिमम कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो क्लास के अंदर ही समझने में ज़्यादा अच्छे रहेंगे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है यूट्यूब पे बहुत मुश्किल हो जाएगा मुझे समझा पाना आपको इस तरह के कॉन्सेप्ट्स। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि स्ट्रेस के अंदर टोटल नाइन एलिमेंट्स हैं। स्ट्रेस के अंदर कितने हैं टोटल, नाइन एलिमेंट्स हैं, इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, थ्री की power two, that is second order tensor, second order tensor बोलते हैं। डायरेक्शन के बारे में भी पूछता है तो डायरेक्शन क्या है, डायरेक्शन बच्चों थ्री की पावर वन लिखी जाती है, तो डायरेक्शन कितनी होती है, तीन, कौन कौन सी, एक्स वाई और जेड। चूंकि तीन डायरेक्शन है थ्री की पावर वन, तो ये हमारा क्या है, फर्स्ट ऑर्डर टेंसर है, that is first order tensor. इसे हम क्या मानते हैं, फर्स्ट ऑर्डर टेंसर है, ठीक है। डायरेक्शन हमारी फर्स्ट ऑर्डर टेंसर है, जबकि मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड क्या है, मैग्नीट्यूड में तो बच्चों एक ही चीज होती है, एक उसका परिमाण, एक ही बात होती है, तो उसे लिखते हैं थ्री की power zero, that is, that is one. तो मैग्नीट्यूड हमारा जीरो ऑर्डर टेंसर कहलाता है, जीरो ऑर्डर टेंसर। टेंसर एक मैथमेटिकल क्वांटिटी है। स्ट्रेस को ना तो आप, स्ट्रेस को ना तो आप वेक्टर मानते, ना ही स्केलर मानते, स्ट्रेस को हम मानते हैं टेंसर, एक मैथमेटिकल क्वांटिटी है जिसे मैट्रिक्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसका एडिशन और सब्ट्रैक्शन मैट्रिक्स से कर सकते हैं, ठीक है।
ओके, तो यहाँ पर बच्चों सेकंड ऑर्डर टेंसर स्ट्रेस को कहा जाता है। स्ट्रेस को थ्री डी सिस्टम में सेकंड ऑर्डर टेंसर हम मान रहे हैं। डायरेक्शन को, डायरेक्शन को फर्स्ट ऑर्डर टेंसर कहा जाता है और मैग्नीट्यूड को जीरो ऑर्डर टेंसर के कैटेगरी में डाला जाता है। मैग्नीट्यूड क्या है? जीरो ऑर्डर टेंसर है, ये बात याद रखेंगे सब लोग। मैग्नीट्यूड हमारा जीरो ऑर्डर टेंसर होता है। क्लियर है पॉइंट? अभी बहुत सारी चीजें हैं बताने के लिए। अब क्या होता है आप ध्यान से समझना, जो अलग-अलग फेस होते हैं, आप ये चीज टू डी में आप देखें ध्यान से। अगर मैं इसी बात को, ये थ्री डी में है, अगर मैं इसे टू डी में लाऊँगा तो जितने भी जेड डायरेक्शन के कंपोनेंट है उन्हें हटा दूँगा। तो थ्री डी और टू डी में क्या डिफरेंस होता है? हाँ बिल्कुल वही बता रहा हूँ मैं, इंडिपेंडेंट एलिमेंट्स पे ही आ रहा हूँ, ठीक है। हर्ष अग्रवाल समझ आ रहा है, ठीक है, चलो फिर ठीक है, अगर समझ आ रहा है फिर ठीक है। देखो क्या होता है, आप लोगों को ध्यान से देखना पड़ेगा। आपके जो एलिमेंट्स हैं, आपके जो एलिमेंट्स हैं उन्हें ध्यान से एक बारी आपको समझना पड़ेगा, आपको ध्यान से समझना पड़ेगा उन एलिमेंट्स को, सभी को। देखो ये आपकी शियर कंपोनेंट है, ठीक है, मान लो ये आपका इधर जेड डायरेक्शन है और इधर आपकी एक्स डायरेक्शन है और ये वाली आपकी वाई डायरेक्शन है। लेट अस सपोज ये वाली आपकी क्या है, वाई डायरेक्शन। तो ये वाले एलिमेंट पर, ये वाले फेस पर मैं लिखूँगा इसे एक्चुअल में टाउ जेड एक्स, क्योंकि जेड प्लेन पर है, जेड साइड वाले प्लेन पर है, एक्स डायरेक्शन में है, ठीक है। इसी तरह से मैं यहाँ पर एक और स्ट्रेस एलिमेंट है, इसे मैं लिखूँगा टाउ जेड वाई। क्या लिख रहा हूँ, टाउ जेड वाई। अब खास बात क्या है बच्चों, ये एक प्लेन है, इसके साथ एक जुड़ा हुआ प्लेन ये भी है। यहाँ पर जो स्ट्रेस होगी, यहाँ पर जो स्ट्रेस है, ये वाई प्लेन पर है टाउ वाई, लेकिन इसकी दिशा क्या है, जेड, तो इसे वाई जेड दिशा में है ना, तो इसे वाई जेड लिखेंगे। अब ये देखो ये वाली स्ट्रेस क्या होगी, शियर टाउ, ये किस प्लेन पर है, वाई, लेकिन किस दिशा में है, एक्स, तो इसे मैं टाउ वाई एक्स लिखूँगा। लिखना आ रहा है एलिमेंट को, लिखना आ रहा है ये, क्यों भाई? ये अगर आप ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखो कि यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो कि ये पॉइंट्स किस तरह से मैंने लिखे हैं शियर स्ट्रेसेस के, क्यों भाई, किस तरह से मैंने लिखे हैं शियर स्ट्रेस के ये पॉइंट्स, आप लोगों को समझ आ रहे हैं ये?
ठीक है, ये कह रहे हैं डेफिनेशन ऑफ टेंसर। अरे tensor is a mathematical quantity, ठीक है, it is, it is not similar to the vector, ठीक है, it is a mathematical quantity. आप टेंसर को एक मैथमेटिकल क्वांटिटी मान सकते हो जिसमें इस कंपोनेंट्स are represented in array. जो भी कंपोनेंट्स हैं वो एक एरे के अंदर रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं। वो कंपोनेंट्स किसके अंदर रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं? एक एरे के अंदर रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं, ठीक है। समझ आया बात? अब सुनो ध्यान से, यहां पर जितने भी कंपोनेंट्स हैं, जो स्पेस के कंपोनेंट्स हैं, that can be represented in the array, that array is called tensor. उसे हम क्या बोलते हैं? टेंसर। वो एक मैथमेटिकल क्वांटिटी है। अब ध्यान से सुनना, जैसे ये आपका टाउ जेड एक्स है, अब इसी बात को लेकर मैं चलता हूं दूसरे प्लेन पर, मैं किसी और प्लेन पर यह बात कहने की कोशिश करता हूं। किस तरह का कलर यूज करें, ठीक है। अब जैसे मैं इस वाले एलिमेंट पर आता हूं, ध्यान रखना, एक तो ये फेस हो गया, एक इसका अपोजिट फेस हो गया, ये पहला नंबर फेस है और ये इसका दूसरा नंबर फेस है मान लो, ठीक है, और ये इसका साइड वाला फेस है। तो किसी भी फेस में दो, किसी भी फेस के साथ दो फेस जुड़े हुए हैं, मैं आपको बता दूं समझाने के लिए, आप समझना। दो फेस हो गए, एक फेस को मैं बोलता हूं एडजेसेंट फेस, एडजेसेंट मतलब जो उसके साथ है, एडजेसेंट फेस बोलते हैं उसे। और दूसरा होता है, एक तो एडजेसेंट फेस हो गया, एक हो गया opposite face. Opposite face, opposite मतलब उसके विपरीत वाला फेस, ठीक है, उसके विपरीत वाला फेस। बांगड़ बिल्ला, अरे भाई कैसे कैसे नाम रख कर लाते हो अपने यूट्यूब पर, रियल नेम से आया करो। दो, दो फेस हो गए किसी भी स्पेस एलिमेंट के, दो फेस हो गए, एक तो ये वाला फेस, एक इसके साथ वाला फेस और एक इसके अपोजिट वाला फेस। तो एक फेस के साथ दो फेस मैंने आपको क-, बताए, एडजेसेंट फेस और एडजेसेंट फेस और अपोजिट फेस। याद रखना बच्चों, ये एग्जाम के अंदर ऑब्जेक्टिव के तौर पर पूछा जाएगा आपसे। जो एडजेसेंट फेस होते हैं यहां पर शियर स्ट्रेसेस आपस में इक्वल होती है, जैसे टाउ जेड एक्स बराबर होगा जो इस तरफ से जो आपकी आएगी ना tau X Z, tau X Z के बराबर होगा अगर बॉडी इक्विलिब्रियम में है, क्योंकि देखो इधर से टाउ जेड एक्स है क्योंकि जेड प्लेन है एक्स दिशा में, उधर से क्या होगा फिर एक्स प्लेन है जेड दिशा में, तो टाउ एक्स जेड, ये दोनों बराबर होंगे बच्चों, ये दोनों बराबर होंगे और इनके बराबर होने का कारण होता है मोमेंट इक्विलिब्रियम, मोमेंट इक्विलिब्रियम मतलब, मोमेंट इक्विलिब्रियम मतलब आघूर्ण, आघूर्ण बोलते हैं इसे, साम्यावस्था, साम्यावस्था ऐसे लिखेंगे जैसे भी आप लिखते होंगे। तो एडजेसेंट फेस पर शियर बराबर होती है, एडजेसेंट फेस पर शियर स्ट्रेस इक्वल होती है, उसका कारण क्या होता है? उसका कारण होता है मोमेंट इक्विलिब्रियम। और अपोजिट फेस पर शियर स्ट्रेसेस इक्वल होती हैं, उसका कारण क्या होता है? फोर्स इक्विलिब्रियम, फोर्स इक्विलिब्रियम। तो अपोजिट फेस पर भी शियर बराबर हैं और एडजेसेंट फेस पर भी शियर बराबर होती है, और इसका कारण होता है फोर्स इक्विलिब्रियम। इसका मतलब यह है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, इधर टाउ एक्स जेड है और इधर इसका हो जाएगा टाउ एक्स वाई, ठीक है। लेकिन बच्चों ध्यान रखना, इसी आपके मोमेंट इक्विलिब्रियम के कारण क्या हो गया है, मोमेंट इक्विलिब्रियम के कारण क्या हो गया है, मोमेंट इक्विलिब्रियम के कारण आपका टाउ जेड एक्स बराबर हो गया है टाउ एक्स जेड के, टाउ एक्स वाई बराबर हो गया है टाउ वाई एक्स के, और टाउ वाई जेड बराबर हो गया है टाउ जेड वाई के। ये कंपोनेंट्स आपस में बराबर हो गए। अब हमारा जो स्ट्रेस टेंसर था, जिसे हम स्ट्रेस टेंसर कह रहे थे, उसमें हमारे पास जो कंपोनेंट थे sigma X, sigma Y, sigma Z, यहां पर हमारा कंपोनेंट था टाउ एक्स वाई, यहां हमारा कंपोनेंट था टाउ एक्स जेड, यहां हमारा कंपोनेंट था बच्चों टाउ वाई एक्स, यहां हमारा कंपोनेंट था वाई जेड, यहां हमारा कंपोनेंट क्या था इसका विपरीत टाउ जेड एक्स, और यहां हमारा कंपोनेंट क्या था टाउ जेड वाई। अब हमारे पास ये दोनों इक्वल है मोमेंट इक्विलिब्रियम से, और ये वाला क्वांटिटी और ये वाला क्वांटिटी इक्वल है, ये भी मोमेंट इक्विलिब्रियम से, और ये वाला क्वांटिटी और ये वाला क्वांटिटी भी इक्वल है। तो इसका मतलब एक दो तीन, भाई ध्यान से देखना, एक दो तीन और फिर इनमें से कोई तीन, तो टोटल छह कंपोनेंट अगर आपको पता चलेंगे तो स्ट्रेस कॉम। शुक्रिया सर। 2007 का पेपर मिल सकता है UKPSC 2007 का तो नहीं होगा, एप्लीकेशन में पड़ा हुआ है फ्री डाउनलोड्स में, 2000 शायद, अ, जो 13 वाला एग्जाम था उसका मिल जाएगा, ठीक है, 7 वाला तो नहीं होगा, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल। अब ये अगर बराबर हो गए तो केवल कितने बचे, तीन नॉर्मल स्ट्रेस के कंपोनेंट और तीन शियर के कंपोनेंट।
तीन नॉर्मल स्ट्रेस कंपोनेंट, तीन शियर स्ट्रेस कंपोनेंट, तो टोटल छह स्ट्रेस कंपोनेंट मिलते ही आपका स्ट्रेस टेंसर डिफाइन हो जाएगा। तो इन्हें थ्री डी स्पेस याद रखना, इन्हें थ्री डी स्पेस ध्यान रखना। अभी मैंने पूरी वो डार्कनेस नाम है आपका शायद, ठीक है, मैंने अभी वो कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन नहीं किया कैसे मोमेंट लेने के बाद बैलेंस होता है, लेकिन मैं ऊपर से बता रहा हूं जो आपके ऑब्जेक्टिव्स एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं फिर से आपको बता देता हूं, <clears throat> ये एक्स वाई वाई एक्स के बराबर है, एक्स जेड वाई जेड के बराबर है, टाउ वाई जेड डेड वाई के बराबर है। ये कैसे आ रहे हैं, जेड एक्स और एक्स जेड और एक्स वाई, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बच्चों पॉइंट्स हैं, आपको ध्यान से समझने हैं, ठीक है, ताकि आपको समझ पाओ। इसमें एक साइड हम प्लेन के लिए ले रहे हैं, एक हम डायरेक्शन के लिए ले रहे हैं, ठीक है, एक को हम प्लेन के लिए ले रहे हैं, एक को हम डायरेक्शन के लिए, किस प्लेन पर और किस डायरेक्शन पर। खैर, अब टोटल कितने स्ट्रेस कंपोनेंट चाहिए आपको? तीन नॉर्मल स्ट्रेस, तीन शियर, तो उससे आपका स्ट्रेस टेंसर पूरी तरह से डिफाइन हो जाएगा। तो स्ट्रेस के टेंसर को डिफाइन करने के लिए कितने कंपोनेंट चाहिए? टोटल कंपोनेंट चाहिए आपको छह कंपोनेंट्स। तो इंडिपेंडेंट छह कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होती है स्ट्रेस टेंसर को डिफाइन करने के लिए। अब मैं एक बार पूरी तरह से दोबारा रिवाइज करा रहा हूं, उस बात को दोबारा समझ लेना। एक बार पूरी तरह से रिवाइज करा रहा हूं, दोबारा समझ लेना, ठीक है, दोबारा समझ लेना, तब अच्छे से समझ आ जाएगी पूरी कहानी। देखो बात क्या थी, बात यह थी किसी भी मेंबर के ऊपर कितनी तरह की स्ट्रेस आ सकती है, एक्सियल आ सकती है, बेंडिंग आ सकती है, और आपके पास ये नॉर्मल स्ट्रेस है, एक्सियल, बेंडिंग और बियरिंग। एक्सियल स्ट्रेस में टेंशन की हो सकती है, कंप्रेशन की हो सकती है। बेंडिंग स्ट्रेस भी सेम, बेंडिंग कंप्रेशन हो सकती है, बेंडिंग टेंशन हो सकती है। जब आप किसी मेंबर पर बेंडिंग अप्लाई करेंगे उस पर दोनों तरह की स्ट्रेसेस आती है, बेंडिंग कंप्रेशन भी, बेंडिंग टेंशन भी आती है। इसके अलावा बच्चों बियरिंग, जब कोई मटेरियल सपोर्टेड हो उसके ऊपर जो कंप्रेसिव स्ट्रेस है उसे हम बियरिंग स्ट्रेस बोल सकते हैं। इसके अलावा आपके पास आती है शियर। आप बच्चों शियर स्ट्रेस आती है, बीम के ऊपर कभी लोडिंग लगी हो तो उसके किसी भी सेक्शन पर जो शियर लगती है, वर्टिकल फोर्स होता है, वो डायरेक्ट शियर स्ट्रेस होती है। तो बीम के किसी भी सेक्शन पर जो वर्टिकल लोड्स होते हैं उसके कारण जो स्ट्रेस आ रही है वो शियर स्ट्रेस होती है। इसके अलावा इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस आने का कारण है टॉर्जन, मेंबर के ऊपर ट्विस्टिंग, अगर मेंबर के ऊपर ट्विस्टिंग आ रही है तो शियर स्ट्रेस जनरेट होगी। इसके अलावा बच्चों due to normal stress, normal stress के कारण भी, नॉर्मल स्ट्रेस के कारण भी क्या आएगी, इनडायरेक्ट स्ट्रेस आएगी। नॉर्मल स्ट्रेस के कारण भी क्या आएगी, इनडायरेक्ट स्ट्रेस। ध्यान रहेगी ये बात, नॉर्मल स्ट्रेस के कारण भी क्या आएगी, इनडायरेक्ट स्ट्रेस आएगी। <coughs> अच्छा, यहां पर ये बातें मुझे समझ आ गई, डायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या है, इनडायरेक्ट शियर स्ट्रेस क्या है, ये बात मुझे समझ आ गई, ठीक है। ये बात मैंने देखी, तीन नॉर्मल स्ट्रेस के कंपोनेंट है, छह शियर स्ट्रेस के कंपोनेंट है, चलो बहुत अच्छी बात है। लेकिन छह शियर स्ट्रेस के कंपोनेंट्स में से केवल तीन कंपोनेंट ही मुझे चाहिए, क्योंकि ये तो आपस में बराबर है ना, ये वाले कंपोनेंट्स आप देख सकते हो और ये वाले कंपोनेंट, क्योंकि मोमेंट इक्विलिब्रियम की वजह से इन्हें बराबर होना है, अदरवाइज मोमेंट इक्विलिब्रियम नहीं बन पाएगा। विक्रांत मुजफ्फरनगर वाला, देखो ये होता है नाम बताने का सही तरीका यूट्यूब पे आने का। विक्रांत मुजफ्फरनगर वाला, दिमाग में शक्ल तक भी याद आ जाए आदमी के। <laughs> ये बच्चे नाम रखा है, एक बच्चे ने नाम रखा है डार्कनेस, एक ने रखा सच, एक ने रखा टेक्निकल राय, एक ने रखा है बागड़ बिल्ला, ठीक है। अब क्या पता चले कौन है बागड़ बिल्ला, है कहाँ से आए बागड़ बिल्ला, कहीं जंगल से आया क्या, ऐसे नहीं पता चलता। अपने रियल नेम के साथ रहो भाई। यामा लवर, एक है यामा लवर, भाई मुझे अच्छे, तुम जब यूट्यूब पे आ रहे हो मुझे अच्छी, ठीक है, अच्छी बात है, तुमने आईडी बना रखी है, तुम बागड़ बिल्ला तुम्हें अच्छा लगता है, तुम्हारा फेवरेट है। ये देखो क्यूरियोसिटी एक्सप्लोर आ गए, ठीक है। मतलब मैक्सिमम लोग एक फेक आईडी क्यों यूज़ करते हैं यूट्यूब पर, ये क्वेश्चन है। जब कम से कम जब लर्निंग प्लेटफॉर्म पे एंटर कर रहे हो तो अपने रियल नेम के साथ एंटर करो, ताकि वहां पे मैं एकदम पहचान लूं। ये देखो विक्रांत मुजफ्फरनगर वाला, ये है असली नाम, कि घर तक का एड्रेस बता देते भाई इसमें थोड़ा सा और, <laughs> ठीक है, वही कमी रही थी कि ये फलाना मोहल्ला और फलानी गली, लेकिन <laughs> पता तो चल गया कौन है, और वहां से तो कुछ पता ही नहीं चला। क्यूरियोसिटी एक्सप्लोर से, यामा से, डार्कनेस से, ठीक है, उधर बैठे हैं बागड़ बिल्ले से। खैर हर्ष अग्रवाल सिंपल है, ठीक है, पता चल रहा है। Ankit Gautam, I change sir, that is, that is right. आप अपने फेक आईडीज यूज कर सकते हो, ठीक है। JUNIOR ENGINEER, <laughs> ठीक है, बनने से पहले ही नाम रख लिया JUNIOR ENGINEER। Real name selection list में होगा, अच्छा <laughs> ठीक है। प्रियांशु कल्याण, हाँ नाम रखा JUNIOR ENGINEER, ठीक है, चलो बढ़िया है, बनने से पहले नाम का आनंद लें, ठीक है ना, चलो अच्छी बात है। ओके, तो बिल्कुल पहले फील ले रहे, ठीक है, ओके चलो कोई बात नहीं, लगोगे तुम, तुम जाओगे डिपार्टमेंट में और फिर तुम आना स्टेट इंजीनियर्स एकेडमी में, वहाँ मेरे ट्रेनिंग लेक्चर्स रहते हैं, वहाँ मिलेंगे तुमसे।
<laughs> ठीक है, ओके, चलो कोई बात नहीं। अब देखो आप समझो, बड़े ध्यान समझो, three D state of stress में आपके कितने कंपोनेंट्स रिक्वायर्ड है मैंने बताया, स्ट्रेस कितने ऑर्डर का टेंसर है वो भी। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है भाई, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कि जो शियर स्ट्रेसेस एडजेसेंट फेस पर, एडजेसेंट मतलब साथ वाले फेस पर बराबर होती हैं, उसका कारण क्या होता है? उसका कारण होता है मूवमेंट इक्विलिब्रियम, मतलब आघूर्ण साम्यावस्था। लेकिन जो अपोजिट फेस पर लगने वाली शियर स्ट्रेस है वो बराबर होती हैं किसके लिए, किसकी वजह से? फोर्स इक्विलिब्रियम की वजह से। वो फोर्स इक्विलिब्रियम की वजह से बराबर होती है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, ये बात समझ लेना। अब बात यहां पर है, अच्छा ऑनलाइन रियल नेम से इसलिए भी नहीं आते होंगे बच्चे, किसी और को भी पता चल जाएगा ये भी पढ़ रहा है बैठ के, ठीक है, <laughs> ये पढ़ाई कर रहा है, तो वो दुनिया से छुपाना चाहते हैं, ठीक है, कि मैं पढ़ रहा हूँ। नहीं, यूट्यूब पे नहीं करा पाऊंगा। देखो मेरे बहुत सारे लेक्चर हैं ऑफलाइन में, ऑनलाइन में। अब तुम देख सकते हो UKPSC जेई के लिए हमारा जो टाइम टेबल है, उस टाइम टेबल को मैं आपको बताऊं किस तरह से हमारा टाइम टेबल रन कर रहा है। हम मॉर्निंग में हमारी क्लासेस सबसे पहले सोम है, उसके बाद हम स्टील स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर हम एक और सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं, यहाँ पर एक नया सब्जेक्ट। इसके अलावा इसके अलावा इवनिंग में हमारा सॉयल के ऑब्जेक्टिव बैचेस चल रहे हैं, जो कि एडवांस ऑब्जेक्टिव है, जितने बच्चे AE के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी है ये। और इसके बाद आज से हम एफएम के ऑब्जेक्टिव क्लास शुरू कर रहे हैं, एफएम की ऑब्जेक्टिव क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं, फ्लूइड मैकेनिक्स ऑब्जेक्टिव क्लास। एक एक करके इमेज मेरा मीम बना दिया, मेहनत करके तेरे भाई ने पूरा ड्रीम बना दिया। क्या बात है भाई, ये क्या लिखा तुमने, मुझे समझ नहीं आ पाया सही से, लेकिन ठीक है <laughs> लेकिन हाँ ये जरूर है, उधर से लाइन उधर से बैलेंस हो गई है, ठीक है, ओके। अब देखो अगर हम two D stress stress two D state of stress में एंटर करेंगे, टू डी मतलब टू डायमेंशनल में, तो हमारे पास केवल और केवल यहां पर हमारा सिग्मा वाई और यहां पर हमारा सिग्मा एक्स और यहां पर हमारा टाउ। अब देखो इसे हम क्या लिखेंगे, एक्स प्लेन है और वाई तरफ है, वाई की तरफ है। इसे हम क्या लिखेंगे, ये हमारा वाई प्लेन है और एक्स की तरफ है। इसे हम क्या लिखेंगे, ये अगर हमारा इधर दिशा में है तो फोर्स इक्विलिब्रियम से ये इधर दिशा में होना चाहिए, इसे हम लिखेंगे टाउ वाई एक्स, और इसे हम क्या लिखेंगे, इसे हम लिखेंगे टाउ एक्स वाई। जबकि हम टू डी टू डायमेंशनल कंडीशन में जब स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, जब हम स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं टू डायमेंशनल कंडीशन में, तो नॉर्मल स्ट्रेस केवल सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई होती है, क्योंकि वो चली जाती है। कौन? जो आपके पास, जो आपके पास जेड डायरेक्शन की स्ट्रेसेस हैं उन्हें हम हटा देते हैं, ठीक है। जल्दी आएगा UKPSC जेई का नोटिफिकेशन, ठीक है। द फैक्टर फायर क्या नाम है भाई, ओके। और यहाँ पर हम केवल लिखते हैं टाओ एक्स वाई, ठीक है। यहाँ पर हम लिखते हैं क्या, टाओ एक्स वाई, और यहाँ पर हम लिखते हैं टाओ वाई एक्स। तो two dimensional state of stress में केवल और केवल हमें कितनी स्ट्रेसेस को बताने की जरूरत है? एडिट करके तूने इमेज मेरा मीम बना दिया, मेहनत करके। <laughs> क्या क्या बताते हो भाई। एडिट करके मेरा इमेज तूने मीम बना दिया। उसने क्या लिखा, एक एक करके इमेज मेरा मीम बना दिया। अच्छा ठीक है, एडिट करके इमेज मेरा, अरे भाई ये याद करना मुश्किल है। ओके, इधर देखो, ये वाली स्ट्रेस और ये वाली स्ट्रेस आपस में बराबर हैं, क्योंकि टाउ एक्स वाई और टाउ वाई एक्स आपस में बराबर हैं। क्यों बराबर हैं? क्योंकि मोमेंट इक्विलिब्रियम से। तो आपके पास जो मोमेंट इक्विलिब्रियम से ये दोनों बराबर हैं। केवल आपको कितना स्ट्रेस चाहिए two D state of stress में? केवल तीन स्ट्रेस का पता होना चाहिए, आपका पूरा स्ट्रेस, पूरा एलिमेंट के ऊपर स्ट्रेस डिफाइन हो जाएगा। थ्री स्ट्रेस में क्या क्या चाहिए आपको? दो तो आपको चाहिए नॉर्मल स्ट्रेस, दो आपको क्या चाहिए, नॉर्मल पता होनी चाहिए, और एक आपको पता होनी चाहिए शियर स्ट्रेस, एक शियर स्ट्रेस आपको पता होनी चाहिए। दो नॉर्मल स्ट्रेस और एक शियर स्ट्रेस। आप देख सकते हो ये दोनों आपकी शियर स्ट्रेस है और ये दोनों आपकी नॉर्मल है, लेकिन शियर तो बराबर है ना, क्यों बराबर है? मोमेंट इक्विलिब्रियम से बराबर है ये दोनों, ठीक है, मोमेंट इक्विलिब्रियम से, ठीक है। और ये दो नॉर्मल, दो नॉर्मल और एक शियर स्ट्रेस, आप देख सकते हो ऐसे थ्री स्ट्रेस में दो नॉर्मल और एक शियर। इस तरह से two D two dimensional condition में पूरा स्ट्रेस का आपका प्रोफाइल एक्सप्लेन हो जाता है। क्लियर है पॉइंट ये? चलो, तो ये बात हमें यहाँ तक समझ आई। स्ट्रेस का कॉन्सेप्ट थोड़ा थोड़ा हमने समझा, ठीक है। स्ट्रेस क्या होती है, किस तरह की होती है, बाकी हम ऑफलाइन क्लास में ही कंटिन्यू करेंगे। इवनिंग में हमारी क्लास है सॉइल मैकेनिक्स की, जो UKPSC JEE advance batch में हमारी चल रही है। और सॉइल में हम लोग आज डिस्कस करेंगे कुछ इफेक्टिव स्ट्रेस के कॉन्सेप्ट पर, और इसके अलावा हमारी आज फ्लूइड मैकेनिक्स की पहली क्लास है एडवांस बैच के अंदर, ठीक है, जो बेसिक और एडवांस दोनों बैच में चल रहा है। क्लियर है पॉइंट?
फॉर्म ज़रूर आएगा, फॉर्म के चक्कर में मत रहना कि फॉर्म कब आएगा कब नहीं आएगा, तब तैयारी शुरू करेंगे। अगर आप अभी से तैयारी शुरू करोगे तो बच्चों ज़्यादा बेहतर होगा। फॉर्म के इंतजार को भी मत करना। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आपको जरूर गाइड करूंगा कि इस अपडेट के अकॉर्डिंग आपका एग्जाम इतनी तारीख तक पॉसिबल है। लेकिन मेरा अपना अनुमान यह है कि अगस्त सितंबर के आसपास आपका जेई का एग्जाम प्लान कर रहा होगा आयोग। एक बारी वो आपकी जितनी भी डिटेल्स हैं वो फाइनल कर लेते हैं, जितना भी डिटेल्स उन्हें फाइनल करना है वो फाइनल करेंगे और उसके बाद वो आपको सारी चीज़ें, सारा इंफॉर्मेशन आपको दिएंगे। क्लियर है पॉइंट ये? बिल्कुल मोमेंट इक्विलिब्रियम होगा, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल ठीक बात है। चलो एंड करें ये सेशन, एंड करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल अगस्त सितंबर, अगस्त के एंड में या सितंबर के पहले दूसरे सप्ताह में आपका हो सकता है एग्जाम, ठीक है। बाकी जो भी डेट्स अवेलेबल होंगी उसके अकॉर्डिंग बताएंगे। ओके, एंड कर रहे हैं सेशन को। हाइड्रोलॉजी हो चुकी है, दोबारा फिर स्टार्ट करेंगे, लेकिन वो अभी टाइम के बाद। हाइड्रोलॉजी करा चुके हैं Harsh Agarwal. Hydrology online courses में अवेलेबल है पहले से ही। ओके, थर्ड वाला बता दो दोबारा, क्या थर्ड वाला क्या था? कोई नहीं, क्लासरूम में देखते हैं, ऑफलाइन क्लास है ये। कल आप डिस्कस करोगे तो और टफ कॉन्सेप्ट बता पाऊंगा मैं आपको, यूट्यूब पे उतने टफ कॉन्सेप्ट्स नहीं बता पाते, ठीक है। ओके, एंड करते हैं।